Hello friends, welcome to study with king production YouTube channel. दोस्तों, आज की ये वीडियो जो है आपके आने वाली किसी भी एग्जाम के लिए, खास करके Railway GROUP D और NTPC के एग्जाम के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण हो जाएगी, क्योंकि इसी एक वीडियो में जो है हम लोग speedy current अफ़ेयर के वार्षिकांक 2020 के अगस्त मंथ तक के current अफ़ेयर को देखेंगे इस वीडियो में। और ये वीडियो जो है आपके इस सीरीज़ का Part-10 है। इससे पहले हम लोगों ने जो है Part-9 तक के वीडियो आप लोग को प्रोवाइड करा दिया था। अगर आप लोगों ने Part-9 तक के वीडियो अभी तक नहीं देखे हैं तो उसे भी देख ले, ताकि आपका जो है current affairs से एक भी प्रश्न ना छूटे। और मैं पूरा current अफ़ेयर आपको पढ़ा रहा हूँ और बीच में जितने भी पेज छूटे हैं वो सभी मैं कवर करा दूंगा इसके बाद, ये कंप्लीट होने के बाद। तो आज के इस वीडियो में जो है हम लोग पढ़ने वाले हैं खेल परिदृश्य को, यानी कि स्पोर्ट्स के जितने भी current अफ़ेयर हैं, यानी कि इक्कीसवां फीफा वर्ल्ड कप 2018, इक्कीसवां राष्ट्रमंडल खेल 2018, तेरहवां दक्षिण एशियाई खेल 2019, तेईसवां ग्रीष्मकालीन ओलंपिक 2018, इस टाइप के जितने भी सीरीज होते हैं खेल से जो भी आयोजित हुए हैं या जितने भी हो चुके हैं और 2020 में जितने भी आयोजित हुए हैं वो सभी को हम लोग देख लेंगे इस वीडियो के माध्यम से। current अफ़ेयर के इस अध्याय में जो है हम लोग खेल परिदृश्य का जो है पूरा current अफ़ेयर को कवर कर रहे हैं इस वीडियो के माध्यम से। मतलब एक वीडियो देख लीजिएगा तो पूरा खेल का स्पोर्ट्स से एक भी प्रश्न आपका नहीं छूटने वाला है। तो दोस्तों चलिए शुरू कर लेते हैं इस वीडियो को, ज़्यादा टाइम नहीं वेस्ट करके। शुरू करने से पहले आपको बता दूं, अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस करें और बेल आइकन को दबा करके ऑल नोटिफिकेशन को ऑन कर लीजिए, ताकि जो है आपको हर एक वीडियो का नोटिफिकेशन जो है टाइम टू टाइम मिलता रहे और आपको वीडियो खोजने की जरूरत ना पड़े। तो चलिए गाइस शुरू कर लेते हैं इस वीडियो को, ज़्यादा टाइम नहीं वेस्ट करके। तो चलिए शुरू करते हैं और आज के इस वीडियो में जो है हम लोग खेल परिदृश्य के current अफ़ेयर को पढ़ेंगे और जिसमें पहला टॉपिक क्या है, इक्कीसवां फीफा वर्ल्ड कप 2018 को देखेंगे। सबसे पहले इक्कीसवां फीफा वर्ल्ड कप 2018 का आयोजन स्थल था रूस, और यहाँ पर जो है कब से कब तक चला था तो 14 जून से 15 जुलाई तक चला था ये। इक्कीसवां फीफा वर्ल्ड कप 2018 का जो शुभंकर था, इसके शुभंकर थे जाबी कावा, जो चश्मा पहनने वाले भेड़िया होते हैं वो थे जाबी कावा जिसे बोलते हैं। और बाईसवां फीफा वर्ल्ड कप 2018 जो है यह आयोजन होगा 2022 के कतर में। और 2018 में जो है विजेता टीम थे फ्रांस, और दूसरे स्थान पर था क्रोएशिया, और तीसरे स्थान पर कौन था, इंग्लैंड था। इक्कीसवां फीफा वर्ल्ड कप 2018 का जो है देखिए विभिन्न पुरस्कार को देखेंगे तो गोल्डन बॉल का पुरस्कार जो है प्राप्त हुआ था लुका मॉड्रिक को, जो कि क्रोएशिया से हैं, और ये सर्वश्रेष्ठ खिलाड़ी का इन्हें अवार्ड प्राप्त हुआ था। गोल्डन शू का अवार्ड जो है, गोल्डन शू का पुरस्कार ये हैरी केन को दिया गया था 6 गोल करने के लिए इसे, इंग्लैंड के हैं ये हैरी केन। नेक्स्ट है गोल्डन ग्लव्स, तो गोल्डन ग्लव्स दिया गया था तिजोब कार्टियोस को, जो कि बेल्जियम से है। और युवा खिलाड़ी का पुरस्कार जो है केलियन मबापे को दिया गया था, जो कि फ्रांस से हैं।
नेक्स्ट है मैन ऑफ द मैच जो है यह दिया गया था एंटोनियो ग्रिजमान को, जो कि फ्रांस से है। फेयर प्ले अवार्ड जो है यह दिया गया था स्पेन की टीम को। किसको दिया गया था? स्पेन की टीम को फेयर प्ले अवार्ड दिया गया था। बात करते हैं फीफा, तो फीफा का पूर्ण रूप हो जाता है federation international the football association हो जाता है इसका पूर्ण रूप फीफा का। इसकी स्थापना हुई थी 21 मई 1904 ईस्वी को और इसकी शुरुआत जो है कब से हो रही है? 1930 ईस्वी से हो रही है। मुख्यालय पड़ेगा स्विट्जरलैंड के ज्यूरिख में। नेक्स्ट टॉपिक देखेंगे इक्कीसवां राष्ट्रमंडल खेल 2018 को। तो इक्कीसवां राष्ट्रमंडल खेल 2018 का आयोजन स्थल था ऑस्ट्रेलिया का गोल्ड कोस्ट था और यह जो है पांचवीं बार मेजबानी किया था इसका। और इसके शुभंकर थे राष्ट्रमंडल खेल के बोरोबी, जो कि ऑस्ट्रेलिया का एक जीव है। इक्कीसवां राष्ट्रमंडल खेल का जो मोटो था वो क्या था? लक्ष्य था शेयर द ड्रीम, सपने साझा करें। उद्घाटन समारोह में जो भारतीय दल के ध्वजवाहक थे कौन थे? पीवी सिंधु थे। और समापन समारोह में भारतीय दल के ध्वजवाहक थे एमसी मैरी कॉम। पहला स्थान था किसका? इक्कीसवां राष्ट्रमंडल खेल में ऑस्ट्रेलिया का था और दूसरा स्थान था इंग्लैंड का। भारत का स्थान कितना था? तीसरा था। और बाईसवां राष्ट्रमंडल खेल का आयोजन जो है 2022 के ब्रिटेन के बर्मिंघम में आयोजित है, यानी कि प्रस्तावित है। इक्कीसवां राष्ट्रमंडल खेल 2018 का जो पदक तालिका है वो देख लेते हैं। तो पहला स्थान पे था ऑस्ट्रेलिया, जिसमें उन्होंने 80 स्वर्ण पदक जीते थे, उनसठ रजत पदक और उनसठ कांस्य पदक, और टोटल जो है कितने पदक हो गए? एक सौ अंठानवे पदक ऑस्ट्रेलिया ने जीता था और इससे ये जो है प्रथम स्थान पर आ गए। दूसरे स्थान पर थे इंग्लैंड, तो इन्होंने जो है 45 स्वर्ण पदक जीता, रजत 45 और कांस्य पुरस्कार जो है 46 जीता। कुल मिलाकर के पदक हुए इसके 136 इंग्लैंड के। और तीसरे नंबर पर भारत का स्थान आता है, तो भारत ने जो है 26 स्वर्ण पदक जीता था और रजत है 20 और कांस्य भी 20, तो 26 20 20 याद रखिएगा, तो छियासठ इसका टोटल पदक है भारत का। और चौथे स्थान पर था कनाडा का स्थान और इन्होंने जो है 15 स्वर्ण पदक जीते थे इक्कीसवां राष्ट्रमंडल खेल अठारह में और रजत पदक जीता था 40 और कांस्य पदक जीता है इसने 27। टोटल जो है कनाडा का बिरासी जो है कुल पदक हो जाता है। प्रथम राष्ट्रमंडल खेल जो है 1930 में कनाडा के हैमिल्टन शहर में हुआ था। अगर पूछ लिया जाए कि प्रथम राष्ट्रमंडल खेल जो है कहाँ हुआ, तो कनाडा के हैमिल्टन शहर में हुआ था 1930 ईस्वी में। दूसरा राष्ट्रमंडल खेल जो है 1934 ईस्वी में लंदन में हुआ था। भारत ने पहली बार भाग लिया था इसमें। दूसरे राष्ट्रमंडल खेल में जो है भारत ने पहली बार भाग लिया था, जो कि लंदन 1934 में हुआ था। और ब्रिटिश कॉमनवेल्थ गेम्स का नामकरण जो है 1778 में राष्ट्रमंडल खेल रखा गया था। पहले जो है राष्ट्रमंडल खेल का नाम जो है क्या था? ब्रिटिश कॉमनवेल्थ गेम्स था और इसका नामकरण जो है 1778 ईस्वी में राष्ट्रमंडल खेल रख दिया गया था। नेक्स्ट है तेरहवां दक्षिण एशियाई खेल 2019 को देखेंगे तो तेरहवां दक्षिण एशियाई खेल 2019 जो है इसका आयोजन तिथि था 1 से 10 दिसंबर 2019 को इसका आयोजन हुआ था और आयोजन स्थल अगर बोल दे तो काठमांडू में हुआ था, नेपाल के काठमांडू में हुआ था और ये तीसरी बार हुआ नेपाल में। और इसके शुभंकर थे भारत, नेपाल व पाकिस्तान में पाए जाने वाले हिरणों की जोड़ी। भारत, नेपाल, पाकिस्तान में पाए जाने वाले हिरणों की जो जोड़ी होती है, यही इसके शुभंकर थे तेरहवें दक्षिण एशियाई खेल 2019 के। और प्रतीक चिन्ह जो है इसका क्या था, एक उड़ते हुए कबूतर का प्रतीक चिन्ह था तेरहवां दक्षिण एशियाई खेल का। शामिल देश है सात, कुल खिलाड़ी थे 2715 टोटल खिलाड़ी ने भाग लिया था। टोटल खेल था कितना, 26 था तेरहवां दक्षिण एशियाई खेल में। और तेरहवां दक्षिण एशियाई खेल 2019 में प्रथम स्थान था भारत का, अपना देश भारत का। और दूसरे स्थान पर था नेपाल और तीसरे स्थान पर कौन था, श्रीलंका था। और चौदहवें दक्षिण एशियाई खेलों का आयोजन जो है पाकिस्तान में होगा। पदक तालिका का बात करें तो प्रथम स्थान भारत का था, जिसमें भारत ने एक सौ चौहत्तर स्वर्ण पदक जीते, छियानवे रजत पदक और 45 कांस्य पदक जीता था। टोटल मिलाकर के 312 पदक जीता। कुल मिलाकर के 312 पदक जीते थे भारत ने तेरहवें दक्षिण एशियाई खेल 2019 में। और नेपाल जो है दूसरे नंबर पर था, जिसमें स्वर्ण पदक इसने जीता था इक्यावन, रजत जीता 60 और कांस्य जीता 95। कुल मिलाकर के 206 पदक नेपाल ने भी जीते हैं। और तीसरे स्थान पर था श्रीलंका, जिसने जो है 40 स्वर्ण पदक, तिरासी रजत पदक और 128 जो है कांस्य पदक जीते थे तेरहवें दक्षिण एशियाई खेल 2019 में। टोटल मिलाकर के इसको दो सौ इक्यावन पदक हो गए, ये भी याद रखिएगा। नेक्स्ट है तेईसवां शीतकालीन ओलंपिक 2018। तो तेईसवां शीतकालीन ओलंपिक 2018 का आयोजन स्थल था प्योंगचांग, दक्षिण कोरिया का जो प्योंगचांग जगह है यहीं पर आयोजित हुआ था 2018 में इसका तेईसवां शीतकालीन ओलंपिक का आयोजन हुआ। और इसके शुभंकर थे सोहोरांग, जो एक सफ़ेद बाघ होता है वही इसके शुभंकर थे। तेईसवें शीतकालीन ओलंपिक के प्रतिबंधित देश जो है कौन थे, तो रूस थे। और चौबीसवें शीतकालीन ओलंपिक का आयोजन जो है 2022 में चीन के बीजिंग में प्रस्तावित है। और पदक तालिका को देख लेते हैं तो पहले स्थान पर था नॉर्वे देश। तो नॉर्वे देश ने जो है चौदह स्वर्ण पदक, चौदह रजत पदक और कांस्य पदक जो है ग्यारह जीता था इन्होंने। कुल मिलाकर के थर्टी नाइन पदक इन्होंने जीत करके प्रथम स्थान हासिल किया। और सेकंड स्थान पर था जर्मनी देश। तो जर्मनी देश ने जो है चौदह स्वर्ण पदक, दस रजत पदक और सात कांस्य पदक जीत करके इन्होंने सेकंड स्थान हासिल किया, जिसमें टोटल इसका पदक हो जाता है थर्टी वन। और तीसरे स्थान पर था कनाडा। तो कनाडा देश ने जो है ग्यारह स्वर्ण पदक, आठ रजत पदक और कांस्य पदक जो है इन्होंने दस जीता था। टोटल मिलाकर के ट्वेंटी नाइन जो है पदक इन्होंने तेईसवें शीतकालीन ओलंपिक दो हज़ार अठारह में जीते थे। नेक्स्ट है बारहवां शीतकालीन पैरा ओलंपिक 2018 का आयोजन जो स्थल था क्या था, दक्षिण कोरिया के प्योंगचांग में इसका आयोजन हुआ था 2018 में। और इसके शुभंकर थे बदम्बी, जो एक एशियाई ब्लैक बियर होते हैं। तो इसके शुभंकर कौन थे, बदम्बी थे। खेलों की संख्या कितनी थी, तो खेलों की संख्या पंद्रह थी, जिसमें प्रतिस्पर्धा यानी कि 102 प्रतिस्पर्धाएं थे।
और भाग लेने वाले देशों की संख्या कितनी थी? तो 49 थी, जिसमें खिलाड़ियों की संख्या टोटल कितनी थी? 600 थी। तो बारहवां शीतकालीन पैरा ओलंपिक 2018 का पदक तालिका देख लेते हैं। तो प्रथम स्थान था अमेरिका का, इसमें स्वर्ण पदक जीता था अमेरिका ने तेरह और रजत पदक जीता था इन्होंने पंद्रह और आठ कांस्य पदक जीते थे। टोटल जो है छत्तीस पदक जीत करके इन्होंने प्रथम स्थान हासिल किया था अमेरिका ने। दूसरे स्थान पर था न्यूजीलैंड एथलीट देश, इन्होंने जो है आठ स्वर्ण पदक, दस रजत पदक और छह कांस्य पदक जीत करके इन्होंने सेकंड स्थान हासिल किया था, जिसमें टोटल पदक इसका हो गया चौबीस। और तीसरे स्थान पर थे कनाडा देश, इन्होंने जो है आठ स्वर्ण पदक, चार रजत पदक और सोलह कांस्य पदक जीत करके इन्होंने अट्ठाईस टोटल पदक जीते और ये जो है थर्ड पोजीशन पर थे बारहवां शीतकालीन पैरालंपिक 2018 के खेल में। नेक्स्ट है अठारहवां एशियाई खेल 2018। तो अठारहवां एशियाई खेल 2018 का आयोजन स्थल था इंडोनेशिया के जकार्ता तथा पालेमबांग में इसका आयोजन हुआ था। और अठारहवां एशियाई खेल के जो शुभंकर थे तो तीन शुभंकर था इसका, तो भिन्न भिन्न जो है ये पक्षी थे और अतुंग जो है एक हिरन था और काका जो है एक गेंडा, और ये तीन शुभंकर थे अठारहवां एशियाई खेल 2018 के। उद्घाटन समारोह में भारतीय ध्वजवाहक जो है कौन थे? तो नीरज चोपड़ा थे, जो कि जेवलिन थ्रो जिसको बोलते हैं, भाला फेंक में भाग लेते हैं नीरज चोपड़ा, ये भारतीय ध्वजवाहक थे उद्घाटन समारोह में। और समापन समारोह में भारतीय ध्वजवाहक जो था रानी रामपाल थी, जो कि हॉकी के खिलाड़ी हैं। और उन्नीसवां एशियाई खेल का आयोजन जो है 2022 में चीन के हांगझू में प्रस्तावित है। तो अठारहवां एशियाई खेल 2018 का पदक तालिका को देख लेते हैं। तो पहले स्थान पर था चीन, तो चीन देश जो है स्वर्ण पदक जीता था 132 और बानवे रजत पदक जीता था इन्होंने और पैंसठ जो है कांस्य पदक जीता। टोटल जो है दो सौ नवासी पदक जीत करके ये प्रथम स्थान पर यानी कि फर्स्ट स्थान हासिल कर लिए थे। दूसरे स्थान पर था जापान, तो जापान ने जो है पचहत्तर स्वर्ण पदक, पचहत्तर स्वर्ण पदक, छप्पन रजत पदक और चौहत्तर जो है कांस्य पदक जीत करके इन्होंने टोटल जो है 205 पदक जीते थे टोटल जापान देश ने। और इसके साथ ये दूसरे स्थान पर थे अठारहवें एशियाई खेल दो अठारह में। और तीसरे स्थान पर था दक्षिण कोरिया, इन्होंने जो है उनचास स्वर्ण पदक, अंठावन रजत पदक और सत्तर जो है कांस्य पदक जीत करके इन्होंने और सत्तर जो है कांस्य पदक जीता था दक्षिण कोरिया ने। टोटल जो है इसका 177 टोटल पदक हो जाता है। और इसके साथ ही जो है ये तीसरे स्थान पर थे अठारहवें एशियाई खेल दो अठारह में। और चौथे स्थान पर जो है इंडोनेशिया देश है, जो कि इकतीस स्वर्ण पदक, रजत चौबीस और कांस्य जो है तियालीस जीते थे इन्होंने। टोटल जो है इसका 98 स्वर्ण पदक जीत करके इन्होंने फोर्थ स्थान हासिल किया था इंडोनेशिया ने। और आठवें स्थान पर अपना देश भारत था, भारत में जो है पंद्रह स्वर्ण पदक, चौबीस रजत पदक और तीस जो है कांस्य पदक जीत करके, यानी कि टोटल सिक्सटी नाइन पदक जीत करके इन्होंने जो है आठवें स्थान हासिल किए थे। एशियाई खेल प्रत्येक चार वर्ष के बाद आयोजित होने वाली बहु खेल प्रतियोगिता है, जिसमें केवल एशिया के देशों के खिलाड़ी भाग लेते हैं। और प्रथम एशियाई खेल का आयोजन जो है बोल दे तो 4 मार्च उन्नीस सौ चौवन को भारत के नई दिल्ली में किया गया था, ये भी याद रखिएगा। नेक्स्ट है तीसरा ग्रीष्मकालीन युवा ओलंपिक खेल 2018, तो इसका आयोजन असल था अर्जेंटीना का ब्यूनस आयर्स और इसके शुभंकर थे पांडे। उद्घाटन समारोह में भारतीय ध्वजवाहक थे कौन? मनु भाकर, जो कि शूटिंग के खिलाड़ी हैं। और समापन समारोह में भारतीय ध्वजवाहक थे जेरेमी लालरिनुंगा, जो कि भारोत्तोलन से हैं। और चौथा युवा ओलंपिक जो है 2022 ये कहाँ होगा? सेनेगल देश के डकार में आयोजित है चौथवा युवा ओलंपिक 2022। और भारत के लिए पहला स्वर्ण पदक जो है किसने जीता था? तो मनु भाकर ने जीत लिया था 10 मीटर एयर पिस्टल वर्ग में। तो तीसरा ग्रीष्मकालीन युवा ओलंपिक खेल 2018 की पदक तालिका को देखते हैं तो पहला स्थान किसका था? तो रूस का था पहला स्थान। तो रूस ने जो है उनतीस स्वर्ण पदक, 18 रजत पदक और 12 कांस्य पदक जीत करके इन्होंने टोटल जो है 59 पदक जीते थे। और सेकेंड स्थान पर जो है चीन देश था, जो कि 18 स्वर्ण पदक, 9 रजत पदक और 9 कांस्य पदक जीत करके इन्होंने टोटल 36 पदक जीते थे। और इसके साथ जो है ये सेकंड स्थान पर थे। और थर्ड स्थान पर जो है जापान था, जापान देश, जिसने 15 स्वर्ण पदक, 12 रजत पदक और 12 कांस्य पदक जीत करके इन्होंने 39 पदक जीते थे टोटल। और इसके साथ ये थर्ड पोजीशन पर थे तीसरा ग्रीष्मकालीन युवा ओलंपिक खेल में। और अपना देश भारत जो है सत्तरवें क्रम पर था और इन्होंने जो है भारत ने तीन स्वर्ण पदक, नौ रजत पदक और एक कांस्य पदक जीत करके टोटल जो है तेरह पदक जीत करके सत्रहवें स्थान हासिल किया था भारत ने। नेक्स्ट है चौदहवां एशियाई कप 2018 को देखते हैं तो इसका आयोजन हुआ था यूएई में, यानी कि संयुक्त अरब अमीरात में इसका आयोजन हुआ था। 15 से 28 सितंबर 2018 तक चला था ये। और चौदहवां एशियाई कप 2018 के जो विजेता देश है कौन है? अपना देश भारत ही है और ये सातवीं बार विजेता हुए हैं। और उप विजेता थे कौन? बांग्लादेश। उप विजेता देश कौन था? बांग्लादेश था। मैच ऑफ द मैच यानी कि फाइनल में कौन पहुँचे थे? तो लिटन दास पहुँच गए थे बांग्लादेश के। Match of the final match में जो है लिटन दास बांग्लादेश के पहुँच गए थे। और मैन ऑफ द टूर्नामेंट का खिताब जो है शिखर धवन ने हासिल कर लिया 342 रन प्राप्त करके। एशियाई कप कुछ एशियाई देशों के बीच क्रिकेट की प्रतियोगिता होती है और पहला एशियाई कप का आयोजन जो है संयुक्त अरब अमीरात के शारजाह में आयोजित हुआ था। और कब आयोजित हुआ था? तो उन्नीस सौ चौरासी ईस्वी में आयोजित हुआ था। और इसके विजेता देश कौन थे? अपना देश भारत ही था। नेक्स्ट है बारहवां इंडियन प्रीमियर लीग 2019। तो बारहवां इंडियन प्रीमियर लीग 2019 का आयोजन जो है 23 मार्च से 19 मई 2019 को आयोजित हुआ था। और इसके प्रायोजक जो है कौन थे? तो वीवो थे, जो कि एक मोबाइल का ब्रांड है वीवो। और बारहवां इंडियन प्रीमियर लीग 2019 का जो फाइनल मैच हुआ था ये कहाँ हुआ था? हैदराबाद के राजीव गांधी इंटरनेशनल स्टेडियम में हुआ था इसका आयोजन।
कुल टीम जो है कितने थे? तो कुल आठ टीमों ने भाग लिया था और कुल खेल खेले गए थे, साठ खेल खेले गए थे इस बारहवां इंडिया प्रीमियर लीग 2019 में। टूर्नामेंट का प्रारूप जो है कैसा था? तो डबल राउंड रॉबिन और नॉट आउट का जो है प्रारूप था टूर्नामेंट का। बारहवां इंडिया प्रीमियर लीग 2019 के विजेता जो है कौन थे? मुंबई इंडियंस थे और इसके कप्तान कौन है? तो इसके कप्तान है रोहित शर्मा। उप विजेता जो है कौन रहे? तो उप विजेता जो है चेन्नई सुपर किंग्स था, जिसके कप्तान थे एम एस धोनी। और बारहवां इंडियन प्रीमियर लीग 2019 में जो final match of the year का मैच विजेता था वो कौन था? जसप्रीत बुमराह थे। फाइनल में जो है मैन ऑफ द मैन के विजेता कौन थे? जसप्रीत बुमराह थे। और सर्वाधिक तेज अर्धशतक लगाने वाले कौन बन गए? तो हार्दिक पांड्या बन गए, जिन्होंने सत्रह गेंद में जो है अर्धशतक लगा दिए थे इन्होंने। और सबसे महंगा खिलाड़ी जो है कौन थे? जयदेव उनादकट और वरुण चक्रवर्ती जो है सबसे महंगे खिलाड़ी थे इस बारहवां इंडियन प्रीमियर लीग 2019 के। और विजेता टीम को दी जाने वाली राशि जो है कितनी थी? तो 20 करोड़ थी। और विजेता टीम कौन था? तो मुंबई इंडियंस था। और इसके कप्तान कौन थे? रोहित शर्मा थे, ऊपर हम लोगों ने पढ़ा। और उपविजेता कौन थे? तो उपविजेता जो है बांग्लादेश थे, जिसे 12.5 करोड़ रुपए दी गई थी। नेक्स्ट है दिल्ली डेयर डेविल्स का नया नाम जो है क्या रखा गया है? तो दिल्ली कैपिटल्स रखा गया है। तो दिल्ली डेयर डेविल्स का नया नाम रखा गया है दिल्ली कैपिटल्स। और सर्वाधिक बार जो है आईपीएल जीतने वाली जो है टीम कौन है? तो मुंबई इंडियंस है, जिन्होंने जो है चार बार अभी तक आईपीएल टीम की विजेता रह चुकी है मुंबई इंडियंस। आईपीएल 12 के पुरस्कार को देखते हैं तो आईपीएल 12 में जो है पहला पुरस्कार है ऑरेंज कप। तो ऑरेंज कप जो है सर्वाधिक रन बनाने वाले को दिया जाता है, जिसमें डेविड वार्नर ने जो है सर्वाधिक रन बना करके यानी कि सात सौ बानवे रन बना करके ऑरेंज कप का पुरस्कार जीत लिया है। पर्पल कैप का बात करेंगे तो पर्पल कैप जो है सर्वाधिक विकेट लेने वाले को दिया जाता है, जिसमें इमरान ताहिर को दिया गया है यह पर्पल कैप पुरस्कार। 26 विकेट लिए थे इन्होंने इस आईपीएल 12 में। और इमर्जिंग प्लेयर का पुरस्कार जो है शुभमन गिल को दिया गया है। इमर्जिंग प्लेयर का पुरस्कार जो है शुभमन गिल को दिया गया है। और स्टाइलिश प्लेयर का पुरस्कार जो है के एल राहुल को दिया गया है। और परफेक्ट कैच का पुरस्कार जो है किसको दिया गया? किरोन पोलार्ड को दिया गया। किरोन पोलार्ड को जो है परफेक्ट कैच का पुरस्कार दिया गया आईपीएल बारहवां में। और वैल्यूएबल प्लेयर का पुरस्कार जो है आंद्रे रसेल को दिया गया। सुपर स्ट्राइकर का पुरस्कार जो है आंद्रे रसेल को ही दिया गया। Game changer of the season का पुरस्कार जो है राहुल चाहर को दिया गया इसमें आईपीएल बारहवां में। आईपीएल बारहवां में जो है फेयर प्ले अवार्ड का पुरस्कार जो है सनराइजर्स हैदराबाद को जो है फेयर प्ले अवार्ड का पुरस्कार दिया गया आईपीएल बारह में। आईपीएल बारह में जो है आठ टीमें थी, कप्तान और उसके मालिक को देखेंगे। पहला जो टीम है वो कौन था? चेन्नई सुपर किंग्स था और इसके कप्तान थे महेंद्र सिंह धोनी और इसके मालिक कौन है?
एन श्रीनिवासन है। तो चेन्नई सुपर किंग्स के मालिक जो है एन श्रीनिवासन है। दूसरे टीम जो है कौन है? सनराइजर्स हैदराबाद है और इसके कप्तान है केन विलियम्स और इसके मालिक है कलानिधि मारन। तीसरे आईपीएल ट्वेल्व का जो टीम था वो क्या था? किंग्स इलेवन पंजाब और इसके कप्तान कौन है? तो इसके कप्तान आर अश्विन है और इसके मालिक जो है कौन कौन है? तो इसके मालिक है प्रीति जिंटा, नेस वाडिया, मोहित वर्मन और करण पाल। ये चार मालिक है संयुक्त रूप से। किंग्स इलेवन पंजाब की जो टीम है इसके चार मालिक है संयुक्त रूप से। कौन कौन? प्रीति जिंटा, नेस वाडिया, मोहित वर्मन एवं करण पाल है। चौथी जो टीम है आईपीएल ट्वेल्व की, ये कौन थी? तो राजस्थान रॉयल्स था, जिसका कप्तान कौन था? अजिंक्य रहाणे थे इसके कप्तान अजिंक्य रहाणे। और राजस्थान रॉयल्स जो टीम है इसके मालिक कौन है? तो इसके मालिक है मनोज बडाले व लचलान मुदोच है। और पांचवी जो टीम है आईपीएल ट्वेल्व की, ये कौन है? दिल्ली कैपिटल्स है और इसके कप्तान है श्रेयस अय्यर और इसके मालिक है जीएमआर स्पोर्ट्स प्राइवेट लिमिटेड के, इसके जो है मालिक है दिल्ली कैपिटल्स के। छठा जो टीम है वो कौन सा है? रॉयल चैलेंज बेंगलोर। तो रॉयल चैलेंज बेंगलोर के जो कप्तान है वो कौन है? विराट कोहली है और इसके मालिक है United Spirits Limited. Royal Challenge Bangalore के जो मालिक है कौन है? यूनाइटेड स्पिरिट्स लिमिटेड है। और सातवां जो है टीम कौन है? मुंबई इंडियंस ने भाग लिया था इस आईपीएल ट्वेल्व में। मुंबई इंडियंस के जो है कप्तान कौन है? रोहित शर्मा। और मुंबई इंडियंस के मालिक कौन है? रिलायंस इंडस्ट्री है। और आठवां आखिरी का कोलकाता नाइट राइडर्स। तो कोलकाता नाइट राइडर्स जो है इसके कप्तान कौन है? दिनेश कार्तिक है। और इसका जो है मालिक कौन है? शाहरुख खान व जय मेहता। ये संयुक्त रूप से हैं ये दोनों मालिक कोलकाता नाइट राइडर्स के। और अब तक जो है आईपीएल के विजेता जो है कौन-कौन से टीम रह चुके हैं उसको देखेंगे। तो पहला था राजस्थान रॉयल्स जो कि 2008 में विजेता रह चुके हैं। डेक्कन चार्ज जो है 2009 में विजेता रहे हैं आईपीएल के विजेता। और चेन्नई सुपर किंग्स जो है इन्होंने 2010 में, 2011 में और 2018 में आईपीएल के विजेता रह चुके हैं। और कोलकाता नाइट राइडर्स जो टीम है इन्होंने जो है आईपीएल विजेता रह चुके हैं 2012 और 2014 के। मुंबई इंडियंस जो है, मुंबई इंडियंस 2013, 15, 17 और 19, चार बार जो है मुंबई इंडियंस जो है आईपीएल के विजेता रह चुके हैं। और सनराइजर्स हैदराबाद जो है ये 2016 में ही सिर्फ जो है आईपीएल के विजेता रह चुके हैं। तो ग्रैंड स्लैम टेनिस प्रतियोगिता जो है 2019-20 को देखेंगे। तो देखिए ये टूर्नामेंट जो है ग्रैंड स्लैम टेनिस प्रतियोगिता, ये जो है चार प्रकार की इसमें खेल होता है। कौन कौन सा होता है? ऑस्ट्रेलिया ओपन, फ्रेंच ओपन, उसके बाद होता है विंबलडन ओपन और चौथा होता है यूएस ओपन।
ये जो है क्रम रूप से खेला जाता है इसी क्रम से। और ये जो ग्रैंड स्लैम टूर्नामेंट है इसे मेजर भी कहा जाता है। और ऑस्ट्रेलिया ओपन और यूएस ओपन जो है ये दोनों जो है हार्ड कोर्ट पर खेला जाता है, और जबकि फ्रेंच ओपन मिट्टी पर खेला जाता है और विंबलडन ओपन जो है घास के मैदान पर खेला जाता है। तो पहला हम लोग देखेंगे ऑस्ट्रेलिया ओपन 2020 को। तो इसमें जो है पुरुष स्पर्धा का एकल विजेता जो है कौन हुए थे? तो नोवाक जोकोविच हुए थे, सर्बिया के हैं ये। और उप विजेता थे डोमिनिक थीम, ऑस्ट्रेलिया से हैं। डोमिनिक थीम जो है ऑस्ट्रिया से हैं ये, ये उप विजेता रहे थे पुरुष एकल में। तो ऑस्ट्रेलियन ओपन 2020 में जो है महिला एकल स्पर्धा में जो है विजेता रही थी सोफिया केनिन जो कि अमेरिका से है, और उप विजेता थे गरबाइन मुगुरुजा जो कि स्पेन से हैं। तो ऑस्ट्रेलियन ओपन 2020 में जो है पुरुष युगल पुरस्कार में जो है संयुक्त रूप से जो है जो सेरी बसरी जो कि यूके से हैं और राजीव राम जो है यूएसए से हैं, यानी कि अमेरिका से हैं। ये दोनों ने जो है संयुक्त रूप से पुरुष युगल का खिताब जीत लिया है। और उपविजेता जो है कौन रहे थे? तो उपविजेता थे ल्यूक सेविलस जो कि ऑस्ट्रेलिया से हैं और मैक्स पर्सले जो है ये ऑस्ट्रेलिया से है। ये दोनों जो है संयुक्त रूप से पुरुष युगल में उपविजेता रहे थे। और महिला युगल का बात करें तो महिला युगल में जो है ऑस्ट्रेलिया ओपन 2020 में ये टिमिना बाबोस जो है हंगरी से हैं और क्रिस्टिलिना मादेनोविक जो है ये फ्रांस से हैं। ये दोनों जो है संयुक्त रूप से महिला युगल का खिताब जीत लिया था। और उप विजेता जो है कौन थे? तो उप विजेता थे महिला युगल में हसीस सुवेई जो कि ताइवान से हैं और बाराबोर स्ट्राइकोवा जो कि चेक गणराज्य से हैं। ये दोनों जो है संयुक्त रूप से उप विजेता रहे थे ऑस्ट्रेलियन ओपन 2020 में। और ऑस्ट्रेलियन ओपन 2020 में जो है मिश्रित युगल का जो विजेता थे कौन थे? बारबोरा क्रेजिकोवा जो है चेक गणराज्य से हैं और निकोला मैक्टिक जो है, निकोला मैक्टिक क्रोएशिया के थे। ये दोनों जो है मिश्रित युगल का खिताब जीत लिया था ऑस्ट्रेलियन ओपन 2020 में। और उप विजेता में जो है मिश्रित युगल का खिताब जो है बेथलिन माटेक सैंडल जो है अमेरिका से हैं और जेमी मरे जो है ब्रिटेन से हैं। ये दोनों ने जो है जीत लिया था मिश्रित युगल का खिताब। नेक्स्ट टॉपिक है फ्रेंच ओपन 2019 को देखेंगे। तो फ्रेंच ओपन 2019 में जो है पुरुष, तो पुरुष एकल के विजेता जो है राफेल नडाल थे जो कि स्पेन से हैं और उप विजेता थे डोमिनिक थिएम जो कि ऑस्ट्रेलिया से हैं, जो कि ऑस्ट्रिया से है। डोमिनिक थिएम है उपविजेता और राफेल नडाल जो है स्पेन से ये विजेता थे। और महिला प्रतिस्पर्धा में जो है एस्ले बार्टी जो है ये विजेता रही, ऑस्ट्रेलिया की है ये। और मार्केता वास और मार्केता वोंद्रासुआ जो चेक गणराज्य से हैं ये उपविजेता रही थी। मार्केता ब्रोदोसुआ जो है चेक गणराज्य से हैं और ये जो है फ्रेंच ओपन 2019 में उपविजेता रही थी। पुरुष युगल का बात करेंगे तो पुरुष युगल में जो है केविन क्रिस्टल जो जर्मनी से हैं, केविन क्रिस्टल जो है जर्मनी से हैं और एड्रियास मेसर जो है जर्मनी से हैं। ये दोनों ने जो है संयुक्त रूप से पुरुष युगल में जो है विजेता रहे और उप विजेता थे पुरुष युगल में जेरेमी चांडी जो कि फ्रांस से हैं और और फैब्रिस मार्टिन जो है फ्रांस से, ये दोनों जो है उप विजेता रहे थे फ्रेंच ओपन 2019 में। और महिला युगल का बात करें तो महिला युगल में जो है तिम्बे बोबास जो है हंगरी से ये विजेता रही थी और क्रिस्टिलिना मदानोविच जो है ये फ्रांस से हैं, ये दोनों जो है महिला युगल में विजेता रही थी। और उप विजेता रही थी डुआन यिंग जो कि चीन से हैं और झेन सेसाई जो है चीन से, ये दोनों जो है महिला युगल में जो है उप विजेता रही थी। और मिश्रित युगल का बात करें तो ललिता चांद जो है चीनी ताइपे से हैं और इवान डोडिंग जो है क्रोएशिया से हैं, ये दोनों जो है मिश्रित युगल में जो है विजेता रहे थे। और ग्रेबी एला डाब्रोस्की जो है कनाडा से हैं और मैट पावेक जो है क्रोएशिया से हैं, ये दोनों जो है मिश्रित युगल में उप विजेता रहे थे फ्रेंच ओपन 2019 में। विंबलडन ओपन 2019 को देखेंगे तो विंबलडन ओपन 2019 में जो है पुरुष एकल का खिताब नोवाक जोकोविच को मिला जो कि सर्बिया से हैं और उप विजेता रहे थे रोजर फेडरर जो कि स्विट्जरलैंड से है। और महिला एकल का विजेता रही थी सिमोना हालेप जो कि रोमानिया से हैं और उप विजेता रहे थे सेरेना विलियम्स जो कि यूएसए से हैं। और पुरुष युगल का बात करें तो जुआन सेबेस्टियन काबेल जो है ये कोलंबिया से हैं और रॉबर्ट फराह जो है ये कोलंबिया से हैं, ये दोनों जो है पुरुष युगल में विजेता रहे थे। और उप विजेता रहे थे निकोलस माहुत जो कि फ्रांस से हैं और इडा रोजर वेसेलिन जो है फ्रांस से, ये दोनों जो है पुरुष युगल में उप विजेता रहे थे। महिला युगल का बात करेंगे तो महिला युगल में एच डब्ल्यू सी जो ताइपान से हैं और बी स्टोकोबा जो है चेक गणराज्य से हैं, ये दोनों जो है महिला युगल में विजेता रही थी। और जी डोब्रास्की जो है कनाडा से हैं और वान झू जो है चीन से हैं, ये दोनों जो है महिला युगल में उप विजेता रही थी। मिश्रित युगल का बात करें तो आई डोडिंग जो है क्रोएशिया से ये और एल चैन जो है ताइवान से, ये दोनों जो है मिश्रित रूप से मिश्रित युगल में विजेता रही थी। और उप विजेता में जो है मिश्रित युगल में आर लिसर्डे जो स्वीडन से हैं, जे स्टोपो पिको जो है जो लवातिया से हैं, ये दोनों जो है मिश्रित युगल में उप विजेता रहे थे विंबलडन ओपन 2019 में। और आखिरी है यूएस ओपन यानी कि अमेरिकी ओपन 2019। तो यूएस ओपन 2019 में पुरुष एकल का खिताब जो है राफेल नडाल ने जीत लिया था, स्पेन से हैं ये। और डेनियल मेदवेद जो है रूस से है, इन्होंने जो है उपविजेता रहे थे यूएस ओपन 2019 में। और महिला एकल का खिताब जो है बियांका एंड्रीस्कू जो है कनाडा से हैं, ये विजेता रहे थे। और सेरेना विलियम्स जो है वो विजेता रही थी जो कि अमेरिका की खिलाड़ी हैं। पुरुष युगल में जो है युवान सेबेस्टियन कबाल जो है कोलंबिया से है और रॉबर्ट फरार जो है कोलंबिया से है, ये दोनों जो है पुरुष युगल में विजेता रहे थे अमेरिकी ओपन में। और उप विजेता में जो है पुरुष युगल में मार्से ग्रेनोलास जो स्पेन से हैं और होशियार जोबालोस जो है अर्जेंटीना से हैं। ये दोनों जो है पुरुष युगल में जो है उपविजेता रहे थे। और महिला युगल का बात करें यूएस ओपन में तो एलिस मार्टे जो है बेल्जियम से और आर्यन साबालेंका जो है बेलारूस से है। ये दोनों जो है मिश्रित रूप से ये दोनों जो है महिला युगल में विजेता रही थी। और उप विजेता में जो है विक्टोरिया अजानके जो कि बेलारूस से हैं और एस्ले बाटी जो कि ऑस्ट्रेलिया से हैं, ये दोनों जो है महिला युगल में उप विजेता रही थी। मिश्रित युगल का बात करें तो मिश्रित युगल में बेथानी मेटेक सैंडर जो है अमेरिका से एवं जेमी मरे जो है ब्रिटेन से हैं, ये दोनों जो है संयुक्त रूप से मिश्रित युगल में विजेता रहे थे। और उप विजेता में जो है चान होंगो चिंग जो कि ताइवान से हैं और माइकल विनर्स जो है न्यूजीलैंड से हैं, ये दोनों जो है मिश्रित युगल में उप विजेता रहे थे यूएस ओपन 2019 में। और ये जो इंपॉर्टेंट फैक्ट्स है मैंने पहले ही बता दिया था आपको, चार ग्रैंड स्लैम टूर्नामेंट होते हैं जिसमें Australia Open, French Open, Wimbledon Open और यूएस ओपन होते हैं, जो कि इसी क्रम में खेले जाते हैं। पहले ऑस्ट्रेलियन ओपन खेला जाता है, फिर फ्रेंच ओपन होता है, विंबलडन ओपन होता है और उसके बाद यूएस ओपन होता है, जिन्हें मेजर भी कहते हैं। क्या बोला था मैंने कि जिसे मेजर भी कहते हैं। और ये चारों जो है बहुत ही महत्वपूर्ण टेनिस प्रतियोगिताएं हैं। ऑस्ट्रेलिया ओपन और यूएस ओपन दोनों जो है हार्ड कोर्ट पर खेले जाते हैं, जो कि कंक्रीट का बना होता है, और जबकि फ्रेंच ओपन जो है मिट्टी पर खेला जाता है और विंबलडन ओपन जो है घास पर खेला जाता है। ये भी याद रखिएगा। नेक्स्ट टॉपिक है बारहवां वर्ल्ड कप क्रिकेट 2019 को देखेंगे तो इसका आयोजन हुआ था इंग्लैंड और वेल्स में। इंग्लैंड एवं वेल्स में हुआ था बारहवां वर्ल्ड कप क्रिकेट 2019 का आयोजन हुआ था, इंग्लैंड एवं वेल्स में हुआ था। और इसका आयोजन जो है 30 मई से 14 जुलाई 2019 को हुआ था इंग्लैंड और वेल्स में। और बारहवां वर्ल्ड कप क्रिकेट का जो है थीम सॉन्ग जो है क्या था, स्टैंड बाय था इसका थीम सॉन्ग। और आयोजक जो है कौन थे, अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट परिषद थे। तो राउंड रॉबिन एवं नॉट आउट जो है ये इसका प्रारूप था। कुल टीम ने जो है कुल टीम भाग लिए थे 10 और कुल मैच हुआ था इसमें 48 मैच हुए थे। ट्रॉफी का वजन जो है कितना था बारहवां वर्ल्ड कप क्रिकेट 2019 का, तो 10 किलोग्राम जो है ट्रॉफी का वजन था। और पहला मैच जो है 30 मई को द ओवल स्टेडियम लंदन में हुआ, जो कि इंग्लैंड और दक्षिण अफ्रीका के बीच हुआ था। और विजेता कौन थे, तो इंग्लैंड थे इसमें। और फाइनल मैच का आयोजन स्थल था लंदन में, जो कि लॉर्ड्स क्रिकेट स्टेडियम पड़ता है लंदन का, उसी में आयोजन हुआ था, फाइनल मैच का आयोजन हुआ था। और विजेता टीम थे इंग्लैंड। सुपर ओवर में अधिक संख्या में चौकों से विजेता घोषित हुए थे इंग्लैंड की टीम ही। इंग्लैंड की टीम के कप्तान कौन है, इयोन मॉर्गन है। इयोन मॉर्गन जो है इंग्लैंड के टीम के कप्तान है। और उपविजेता रहे थे कौन, न्यूजीलैंड थे उपविजेता। और न्यूजीलैंड के टीम के कप्तान अगर पूछ दिया जाए तो न्यूजीलैंड के कप्तान जो है केन विलियम्स थे इसमें।
पुरस्कार राशि जो है इसमें कितनी थी? तो 28 करोड़ जो विजेता होगा उसको 28 करोड़ दिया जाएगा। उप विजेता को जो है 14 करोड़ रुपए दिए जाएंगे। सेमीफाइनल में पहुंचने वाली टीम जो है कौन-कौन थी? तो भारत, न्यूजीलैंड, ऑस्ट्रेलिया एवं इंग्लैंड थी। सेमीफाइनल में पहुंची थी ये चारों टीम। और सेमीफाइनल में जो है भारत को किसने हराया था? तो सेमीफाइनल में जो है भारत को न्यूजीलैंड ने हराया 18 रन से। और बारहवां वर्ल्ड कप क्रिकेट 2019 में जो है मैन ऑफ द मैच जो है फाइनल मैच में बेन स्टोक्स को दिया गया था, जो कि इंग्लैंड के खिलाड़ी हैं। और प्लेयर ऑफ द टूर्नामेंट का अवार्ड जो है केन विलियम्स को दिया गया था, जो कि न्यूजीलैंड के खिलाड़ी हैं। गोल्डन बैट पुरस्कार जो है इसमें रोहित शर्मा को दिया गया था, जो कि भारत से हैं। और गोल्डन बॉल पुरस्कार जो है मिशेल स्टॉक को दिया गया था। और सर्वाधिक स्कोर का जो है पुरस्कार दिया गया था रोहित शर्मा को 648 रन के लिए। सर्वाधिक शतक लगाए थे रोहित शर्मा ही, पाँच शतक लगाए थे इसमें। और सर्वाधिक विकेट जो है मिशेल स्टॉक ने लिए थे, जो कि ऑस्ट्रेलिया से है। इन्होंने 27 विकेट लेकर के सर्वाधिक विकेट में अपना पुरस्कार प्राप्त किया था। और एक पाली में सर्वाधिक स्कोर जो है डेविड वार्नर ने किया था एक सौ छियासठ रन पर, जो कि ऑस्ट्रेलिया के खिलाड़ी हैं। और सर्वाधिक छक्के जो किसने लगाए थे? तो सर्वाधिक छक्के इयोन मॉर्गन ने लगाए थे। कितने छक्के लगाए थे? तो 22 छक्के लगाए थे इन्होंने, इयोन मॉर्गन ने। और सर्वाधिक चौके लगाए थे किसने? तो रोहित शर्मा ने सबसे ज़्यादा चौके लगाए थे, 67 चौके लगाए थे बारहवां वर्ल्ड कप क्रिकेट 2019 में। और तेरहवां संस्करण जो है वर्ल्ड कप क्रिकेट का, यह प्रस्तावित है 2023 में भारत में ही। कुछ नोट्स देख लेते हैं। वर्ल्ड कप अब तक जो है कुल छः देशों ने जीता है, जिसमें ऑस्ट्रेलिया सर्वाधिक पाँच बार जीत लिया है और भारत दो बार उन्नीस सौ तिरासी और 2011 में जीता है भारत ने। वेस्ट इंडीज़ जो है दो बार तथा पाकिस्तान, श्रीलंका और इंग्लैंड ने एक एक बार जीता है वर्ल्ड कप को। यहाँ से भी डायरेक्ट प्रश्न आते हैं कि वर्ल्ड कप अब तक जो है भारत ने कितने बार जीता या सर्वाधिक जो है जो वर्ल्ड कप जो है किसने जीता है अभी तक, तो ऑस्ट्रेलिया ने जीता है पाँच बार। वेस्ट इंडीज़ पूछ देगा तो बोल दीजिएगा दो बार। और पाकिस्तान, श्रीलंका और इंग्लैंड जो है एक एक बार जीते हैं वर्ल्ड कप। अब हम लोग जो है प्रमुख खेलों के आयोजन स्थल को देखेंगे। तो पहला है बत्तीसवां ग्रीष्मकालीन ओलंपिक खेल, और यह जो है 2020 में जापान के टोक्यो में आयोजित होगा। और तैंतीसवां ग्रीष्मकालीन ओलंपिक खेल जो है यह 2024 में फ्रांस के पेरिस में प्रस्तावित है। और चौंतीसवां ग्रीष्मकालीन ओलंपिक खेल जो है यह 2028 में अमेरिका के लॉस एंजलिस शहर में प्रस्तावित है। और तेईसवां शीतकालीन ओलंपिक खेल जो है यह 2018 में दक्षिण कोरिया प्योंगचांग में हुआ था। और चौबीसवां जो है शीतकालीन ओलंपिक खेल जो है यह कहाँ प्रस्तावित है? 2022 में चीन के बीजिंग में प्रस्तावित है। चौथा एशियन पैरा खेल जो है यह 2022 में चीन के हांगझू स्थल पर जो है इसका प्रस्थान किया गया है। और तीसरा युवा ओलंपिक खेल जो है यह 2018 में अर्जेंटीना ब्यूनस आयर्स में आयोजित किया गया था। और चौथा युवा ओलंपिक खेल जो है यह 2022 के सेनेगल के डकार में आयोजित किया गया है, यानी कि प्रस्तावित है। नेक्स्ट है छत्तीसवां राष्ट्रीय खेल। तो छत्तीसवां राष्ट्रीय खेल जो है 2019 में भारत में गोवा में आयोजित हुआ था। और सैंतीसवां राष्ट्रीय खेल जो है इसका आयोजन स्थल जो है कहाँ होगा? 2020 में अपने भारत के छत्तीसगढ़ राज्य में होगा।
और अड़तीसवां राष्ट्रीय खेल जो है 2021 में भारत उत्तराखंड में प्रस्तावित है। और उनचालीसवां राष्ट्रीय खेल जो है यह 2022 के अपने देश भारत में मेघालय राज्य में प्रस्तावित किया गया है इसको। उन्नीसवां एशियाई खेल जो है यह जो है 2022 में चीन के हांगझू में इसका प्रस्ताव किया गया है, यानी कि प्रस्तावित है। और बीसवां एशियाई खेल का आयोजन जो है 2026 में होगा, जापान के नयोगा में प्रस्तावित किया गया है। और तेरहवां दक्षिण एशियाई खेल जो है यह 2019 में हुआ था नेपाल के काठमांडू में। और इक्कीसवां राष्ट्रमंडल खेल जो है, इक्कीसवां राष्ट्रमंडल खेल 2018 के ऑस्ट्रेलिया शहर के गोल्ड स्टोक में हुआ था। और बाईसवां राष्ट्रमंडल खेल जो है 2022 में होगा और ये कहाँ होगा तो इंग्लैंड के बर्मिंघम में इसका प्रस्तावित किया गया है बाईसवां राष्ट्रमंडल खेल का। नेक्स्ट है बाईसवां फीफा फुटबॉल विश्व कप जो है यह आयोजन होगा इसका 2022 के कतर में होगा। और फीफा महिला फुटबॉल विश्व कप जो है इसका आयोजन होगा 2023 के ऑस्ट्रेलिया एवं न्यूजीलैंड शहर में। और तेईसवां फीफा फुटबॉल विश्व कप का आयोजन जो है 2026 के अमेरिका, मैक्सिको और कनाडा देश में इसका आयोजन होगा। नेक्स्ट है फीफा अंडर 17 महिला विश्व कप, यह जो है इसका आयोजन 2020 के अपने देश भारत में आयोजित होगा। और तेरहवां विश्व कप क्रिकेट जो है, तेरहवां विश्व कप क्रिकेट यह जो है 2023 के अपने देश भारत में ही इसका आयोजन होगा। चौदहवां विश्व कप क्रिकेट का जो है यह आयोजन होगा कब? 2027 के दक्षिण अफ्रीका देश में। और नौवां आईसीसी चैंपियन ट्रॉफी जो है यह 2021 में अपने भारत में आयोजित होगा। और सातवां महिला टी ट्वेंटी विश्व कप जो है यह 2020 में ऑस्ट्रेलिया देश में संपन्न होगा। और सातवां पुरुष टी ट्वेंटी विश्व कप जो है यह 2020 के ऑस्ट्रेलिया में संपन्न होगा। और आठवां पुरुष टी ट्वेंटी विश्व कप जो है यह 2021 में अपने देश भारत में इसका आयोजन होगा। और जितने भी 2020 में खेल जो है प्रस्तावित थे वो अब जो है स्थगित कर दिया गया है कोविड नाइन्टीन के कारण। नेक्स्ट है आठवां महिला टी ट्वेंटी विश्व कप जो है 2022 में दक्षिण अफ्रीका देश में इसका आयोजन होगा। और चौदहवां पुरुष विश्व कप हॉकी जो है यह 2018 में अपने देश भारत में आयोजित हुआ था। और पंद्रहवां पुरुष विश्व कप हॉकी जो है यह 2023 में अपने देश भारत में भुवनेश्वर और राउरकेला जो है स्थान यहीं पर इसका आयोजन होगा। नेक्स्ट है चौदहवां महिला विश्व कप हॉकी जो है यह 2018 में इंग्लैंड देश में लंदन में संपन्न हुआ था। और पंद्रहवां महिला विश्व कप हॉकी का जो है इसका आयोजन होगा 2022 में स्पेन एवं नीदरलैंड देश में होगा। महिला रग्बी चैंपियनशिप जो है, महिला रग्बी चैंपियनशिप 2021 में न्यूजीलैंड में प्रस्तावित है। रग्बी विश्व कप जो है 2023 में फ्रांस में प्रस्तावित किया गया है। नेक्स्ट है सत्तरवीं विश्व एथलेटिक चैंपियनशिप जो है इसका आयोजन हुआ था 2019 में कतर के दोहा में संपन्न हुआ था।
और 18वीं विश्व एथलेटिक चैंपियनशिप जो है यह 2021 में अमेरिका देश के यूजिन स्थान में इसका आयोजन प्रस्तावित है। और 19वीं विश्व एथलेटिक चैंपियनशिप जो है यह 2023 में हंगरी के बुडापेस्ट में प्रस्तावित है, 19वीं विश्व एथलेटिक चैंपियनशिप। नेक्स्ट टॉपिक है तेरहवां खेलो इंडिया यूथ गेम्स 2020। तो तेरहवां खेलो इंडिया यूथ गेम्स 2020 का आयोजन जो है असम के गुवाहाटी शहर में हुआ था और इसका मुख्य आयोजन जो है इंदिरा गांधी एथलेटिक्स स्टेडियम में हुआ था। ये इंदिरा गांधी एथलेटिक्स स्टेडियम का जो अन्य नाम है क्या है, सूरज साई, सूरज जाई स्टेडियम है और इसका आयोजन हुआ था 10 से 22 जनवरी 2020 को इसका आयोजन हुआ था। उद्घाटनकर्ता जो है कौन थे, तो उद्घाटनकर्ता थे असम के मुख्यमंत्री सर्बानंद सोनोवाल और केंद्रीय खेल मंत्री किरण रिजिजू जो है ये दोनों ने मिलकर के इसके उद्घाटन किए थे तेरहवां खेलो इंडिया यूथ गेम्स 2020 का। और खेलो इंडिया यूथ गेम्स जो है इसके सीईओ जो है कौन है, अरविंद जोशी हैं प्रेजेंट टाइम में। और खेलो इंडिया यूथ गेम्स 2020 का जो संस्करण था ये कितना संस्करण था, तो तीसरा संस्करण था इसका। और इसका पुराना नाम जो है क्या है, और इसका पुराना नाम जो है क्या है, तो खेलो इंडिया स्कूल गेम्स है। तीसरा खेलो इंडिया यूथ गेम्स 2020 के शुभंकर जो है जय और विजय है, जय और विजय जो है इसके शुभंकर है। तीसरा खेलो इंडिया यूथ गेम्स 2020 में जो है 23 राज्यों ने जो है इसमें पार्टिसिपेट किया था, जिसमें 28 राज्य और 9 केंद्र शासित प्रदेश ने मिलकर के भाग लिया था। कुल शामिल खेल जो है कितने थे इसमें, तो खेल खेला गया था इसमें टोटल। और तीसरा खेलो इंडिया यूथ गेम्स 2020 में जो है पहली बार जो है खेल शामिल किया गया है साइकिलिंग एवं लॉन बॉल्स को, ये भी याद रखिएगा, यहाँ से भी प्रश्न आ सकते हैं। और भाग लेने वाले कुल खिलाड़ी जो है कितने थे, तो भाग लेने वाले कुल खिलाड़ी 10,000 थे। और मशाल प्रज्वलन जो है हिता दास ने किया था। प्रथम स्थान पर रहे थे महाराष्ट्र, 78 स्वर्ण पदक, 77 रजत पदक और 101 कांस्य सहित जो है इन्होंने महाराष्ट्र ने 256 पदक टोटल हासिल किए और इससे ये प्रथम स्थान पर रहे थे। और सेकंड स्थान पर थे हरियाणा राज्य, जिसमें इन्होंने 68 स्वर्ण पदक, 60 रजत पदक और 72 कांस्य पदक टोटल जो है इन्होंने 200 पदक हासिल किया और इससे जो है ये सेकंड पोजीशन पर रहे। और तीसरे स्थान पर जो है दिल्ली रहा, जिसने 39 स्वर्ण पदक, 36 रजत पदक और 47 कांस्य पदक जो है टोटल जो है इन्होंने 122 पदक जीते थे दिल्ली ने। और असम राज्य का स्थान जो है सातवां था, जिसमें इन्होंने 20 स्वर्ण पदक, 22 रजत पदक और 34 जो है कांस्य पदक जो है जीते। टोटल जो है 76 पदक असम में भी जीते हैं और इससे जो है ये सातवें पोजीशन पर पहुंच गए असम राज्य। खिलाड़ियों को दी जाने वाली आर्थिक सहायता राशि जो है कितनी थी, तो खिलाड़ियों को दी जाने वाली आर्थिक सहायता राशि थी आठ साल तक पाँच लाख रुपए सालाना। आठ साल तक जो है खिलाड़ियों को आर्थिक सहायता दिया जाएगा पाँच लाख रुपए पर ईयर। और पहली बार खेलो इंडिया यूनिवर्सिटी गेम्स का आयोजन जो है यह उड़ीसा के भुवनेश्वर में आयोजित हुआ था, ये भी याद रखिएगा। नेक्स्ट है सातवां प्रो कबड्डी लीग 2019 का आयोजन जो है यह गुजरात के अहमदाबाद शहर में हुआ था और इसका आयोजन तिथि था 19 अक्टूबर 2019 को इसका आयोजन हुआ था और इसके विजेता थे बंगाल वॉरियर्स और पहला खिताब इन्होंने जीता है बंगाल वॉरियर्स ने और उपविजेता थे दबंग दिल्ली, उपविजेता रहे थे सातवां प्रो कबड्डी लीग के दबंग दिल्ली। तो सातवां प्रो कबड्डी लीग 2019 में टूर्नामेंट के प्रथम पुरस्कार को देख लेंगे। तो सर्वाधिक मूल्यवान खिलाड़ी जो है इसमें नवीन कुमार थे और सर्वश्रेष्ठ रेडर जो है इसमें पवन कुमार सहरावत हैं। सर्वश्रेष्ठ रेडर जो है कौन थे? पवन कुमार सहरावत थे। और सर्वश्रेष्ठ डिफेंडर जो है कौन थे? तो सर्वश्रेष्ठ डिफेंडर जो है पजल अत्राचली थे। सर्वश्रेष्ठ डिफेंडर जो है कौन खिलाड़ी थे? तो पजल अत्राचली थे। रेफरी ऑफ द सीजन जो है यह 2019 में या मी शंकर ने जीत लिया था, मिस्टर शंकर ने। और new young player of the season का पुरस्कार जो है सुमित को मिला था। तो ये थे सातवां प्रो कबड्डी लीग 2019 के टूर्नामेंट के प्रथम पुरस्कार। अब हम लोग जो है 2018 से 2019 के प्रमुख खिलाड़ी को देखेंगे और उससे संबंधित राज्य और खेल से संबंधित है उसको देखेंगे। तो पहला है देखिए बजरंग पुनिया। तो बजरंग पुनिया जो है ये हरियाणा के झज्जर जिले से हैं और ये खेलते हैं पहलवानी के खेल में, ये निपुण है। नेक्स्ट है सपना वर्मन। तो सपना वर्मन जो है पश्चिम बंगाल के जलपाईगुड़ी और ये जो है हेप्टाथलिक जो खेल से संबंधित थे, इनका संबंध किससे है? हेप्टाथलिक खेल से है। नेक्स्ट खिलाड़ी है जिनसन जॉनसन। तो जिनसन जॉनसन जो है ये केरल के कोझिकोड जिले से है और ये जो है धावक है, एक एथलेटिक है। नेक्स्ट है दुंती चंद्र। तो दुंती चंद्र जो है, दुती चंद्र उड़ीसा राज्य के जाजपुर से है और यह जो है एक धावक है। नेक्स्ट है सुशील कुमार। तो सुशील कुमार जो है दिल्ली के बापरोला से है और यह जो है पहलवानी खेलते हैं। नेक्स्ट है जीतू रॉय। तो जीतू रॉय जो है उत्तर प्रदेश के लखनऊ राज्य से है और यह जो है शूटिंग खेल से इसका संबंध है जीतू रॉय का। नेक्स्ट है हिमा दास। तो हिमा दास जो है ये असम के डिंग से है और इसे डिंग एक्सप्रेस भी कहा जाता है और यह जो है एक धावक है। नेक्स्ट है साक्षी मलिक। तो साक्षी मलिक जो है हरियाणा के रोहतक से है और यह जो है पहलवानी खेल से संबंध है इनका। नेक्स्ट है पीवी सिंधु। तो पीवी सिंधु जो है आंध्र प्रदेश राज्य के हैदराबाद से है और यह जो है बैडमिंटन से इसका संबंध है। पीवी सिंधु जो है बैडमिंटन खेलती है। नेक्स्ट है साइना नेहवाल। तो साइना नेहवाल जो है हरियाणा के हिसार से है और यह जो है बैडमिंटन खेलती है। नेक्स्ट है सानिया मिर्जा। तो सानिया मिर्जा जो है महाराष्ट्र राज्य के मुंबई से है। ये जो है टेनिस की खेल से इनका संबंध है, ये जो टेनिस खेलती है सानिया मिर्जा। नेक्स्ट है गीता फोगाट। तो गीता फोगाट जो है हरियाणा के भिवानी से है। तो गीता फोगाट जो है हरियाणा राज्य के भिवानी से है और यह जो है कुश्ती में निपुण है। नेक्स्ट है पीटी उषा। तो पीटी उषा जो है केरल राज्य के कोझिकोड जिले से है और यह जो है एक धावक है।
नेक्स्ट है मिल्खा सिंह। तो मिल्खा सिंह जो है भारत के पंजाब राज्य से है और यह जो है एक धावक है। नेक्स्ट है दीपा कर्मकार। तो दीपा कर्मकार जो खिलाड़ी है यह त्रिपुरा राज्य के अगरतला से है और यह जो है जिम्नास्ट करते हैं दीपा कर्मकार। नेक्स्ट है अभिनव बिंद्रा। तो अभिनव बिंद्रा जो है उत्तराखंड के देहरादून से है और यह जो है निशानेबाजी में निपुण है। नेक्स्ट है मैरी कॉम और मीराबाई चानू। तो मैरी कॉम और मीराबाई चानू जो है मणिपुर राज्य के इम्फाल जिले से है और यह जो है मुक्केबाजी करते हैं। नेक्स्ट है कृष्णा पुनिया। तो कृष्णा पुनिया जो है हरियाणा राज्य के अग्रोहा से है और यह जो है डिक्सन थ्रोअर है, एक डिक्सन थ्रोअर खेल से इनका संबंध है कृष्णा पुनिया का। नेक्स्ट है अंजू बॉबी जॉर्ज जो खिलाड़ी है, ये इनका संबंध है केरल राज्य के चंगनास्सेरी से है और यह जो है एक एथलेटिक है और लंबी कूद में भी ये भाग लेते हैं। नेक्स्ट है मिताली राज जो खिलाड़ी है, इसका संबंध है राजस्थान के जोधपुर जिले से और यह जो है एक महिला क्रिकेटर है मिताली राज। नेक्स्ट है कर्णम मलेश्वरी। तो कर्णम मलेश्वरी जो है आंध्र प्रदेश राज्य के अमडालावास से है और यह जो है एक भरतोलक है। नेक्स्ट है अंजलि भागवत। तो अंजलि भागवत जो है यह महाराष्ट्र के मुंबई से है और यह जो है निशानेबाजी खेल में निपुण है अंजलि भागवत। नेक्स्ट है सीमा अंतिल। तो सीमा अंतिल जो खिलाड़ी हैं ये इनका संबंध है हरियाणा राज्य के सोनपत से है ये और यह डिस्कन थ्रोवर है एक। नेक्स्ट है गगन नागर। तो गगन नागर जो है तमिलनाडु के चेन्नई जिले से है और यह जो है एक निशानेबाज खेल में निपुण है गगन नागर। नेक्स्ट है विकास कृष्णन। तो विकास कृष्णन जो है हरियाणा के हिसार से है ये और ये जो है एक मुक्केबाजी खेल में निपुण है। नेक्स्ट है मणिका बत्रा। तो मणिका बत्रा जो खिलाड़ी है यह दिल्ली के नैराना विहार से है, दिल्ली के नारायणा विहार से है यह मणिका बत्रा और यह जो है टेबल टेनिस खेलती है। नेक्स्ट है हीना सिंधु। तो हीना सिंधु जो है पंजाब के लुधियाना जिले से है और यह जो है एक निशानेबाज खेल के निपुण है हीना सिंधु। नेक्स्ट है मनु भाकर। तो मनु भाकर जो है हरियाणा के झाझर से है और यह जो है निशानेबाज खेल में निपुण है मनु भाकर। नेक्स्ट है संजीता चानू। तो संजीता चानू जो है मणिपुर के कांकचिल से है, मणिपुर राज्य के कांकचिल से है और यह जो है एक भरतोलक खिलाड़ी है। नेक्स्ट है श्रुति दीपा मलिक। तो श्रुति दीपा मलिक जो है यह हरियाणा के सोनपत से है, हरियाणा राज्य के सोनपत से है, इनका बिलोंग करते हैं ये। और यह जो है एक पैरा एथलेटिक्स है, पैरा एथलेटिक के खिलाड़ी है दीपा मलिक। नेक्स्ट है श्रेयसी सिंह। तो श्रेयसी सिंह जो है इनका संबंध है बिहार के जमुई जिले से और यह जो है निशानेबाज खेल से इसका संबंध है श्रेयसी सिंह का। नेक्स्ट है विनेश फोगाट जो है, विनेश फोगाट जो है हरियाणा राज्य के बलाली जिले से है और यह जो है कुश्ती में निपुण है, यानी कि कुश्ती खिलाड़ी है एक। नेक्स्ट है अनिस भगवाला। तो अनिस भगवाला जो है हरियाणा राज्य के करनाल से है और यह जो है निशानेबाजी के खेल के खिलाड़ी है अनिस भगवाला। अनिस भनवाला जो है निशानेबाजी खेल के खिलाड़ी हैं।
नेक्स्ट है नीरज चोपड़ा, तो नीरज चोपड़ा जो है हरियाणा के पानीपत जिले से है और यह जो है एथलेटिक है और एक भाला फेंक है यानी कि जेवलिन थ्रोअर है। नेक्स्ट है विश्वनाथ आनंद जो है, विश्वनाथ आनंद यह तमिलनाडु के मल्लाई दुथई से हैं और यह जो है एक शतरंज के खिलाड़ी हैं। नेक्स्ट है आर प्रज्ञानंदा जो है खिलाड़ी, यह तमिलनाडु के चेन्नई जिले से है और यह जो है एक शतरंज के खिलाड़ी है। नेक्स्ट है किदाम्बी श्रीकांत खिलाड़ी जो है, किदाम्बी श्रीकांत यह तमिलनाडु के मल्लाई दुथेरी से हैं और यह जो है एक बैडमिंटन के खिलाड़ी है किदाम्बी श्रीकांत। नेक्स्ट है सीमा पुनिया, तो सीमा पुनिया जो खिलाड़ी हैं यह हरियाणा के सोनपत जिले से हैं और यह जो है डिक्सन थ्रोअर हैं, एक डिक्सन थ्रोअर खेलती हैं सीमा पुनिया। नेक्स्ट है जेरोमी लाल निरुंगा जो खिलाड़ी हैं यह मिजोरम से इनका संबंध है यानी कि मिजोरम राज्य से हैं ये और एक भरतोलक है एक जेरोमी लाल निरुंगा। नेक्स्ट है महेंद्र सिंह धोनी, तो महेंद्र सिंह धोनी सभी को पता होगा ये झारखंड के रांची जिले से है और यह जो है क्रिकेट के खिलाड़ी है एक। नेक्स्ट है वाईचुंग भूटिया जो खिलाड़ी हैं इनका संबंध है सिक्किम राज्य के टिककितम जिले से और यह जो है एक फुटबॉल के खिलाड़ी है और ये जो है वाईचुंग भूटिया ये फुटबॉल के खिलाड़ी है। नेक्स्ट हम लोग देखेंगे राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय खेल मैदान स्टेडियम को देखेंगे। तो खेल का मैदान जो है स्टेडियम इस तरफ दिया हुआ है और ये शहर है, किस शहर में है ये खेल का मैदान। तो बेनौर जो खेल का मैदान है, बेनौर या वानखेड़े स्टेडियम जो है यह महाराष्ट्र के मुंबई में पड़ता है। नेक्स्ट है गांधी स्टेडियम, तो गांधी स्टेडियम जो है पंजाब के जलंधर जिले में है। नेक्स्ट है लाल बहादुर शास्त्री स्टेडियम, तो लाल बहादुर शास्त्री स्टेडियम जो है यह तेलंगाना राज्य के हैदराबाद शहर में है। नेक्स्ट है ग्रीन पार्क स्टेडियम, तो ग्रीन पार्क स्टेडियम जो है ये कहाँ है? उत्तर प्रदेश के कानपुर शहर में है। नेक्स्ट है इंदिरा गांधी स्टेडियम, तो इंदिरा गांधी स्टेडियम जो है ये आंध्र प्रदेश के विजयवाड़ा शहर में है। नेक्स्ट है बरकतुल्ला खान स्टेडियम, तो बरकतुल्ला खान स्टेडियम जो है यह राजस्थान के जोधपुर जिले में है। नेक्स्ट है मोइन उल हक स्टेडियम जो है, मोइन उल हक स्टेडियम यह बिहार में पटना में पड़ता है, पटना में है मोइन उल हक स्टेडियम। नेक्स्ट है ईडन गार्डन, तो ईडन गार्डन सबको पता होगा कि ये पश्चिम बंगाल के कोलकाता में है। नेक्स्ट है लॉर्ड्स या ओवल क्रिकेट ग्राउंड जो है यह इंग्लैंड के लंदन में है। नेक्स्ट है नेहरू स्टेडियम जो है, नेहरू स्टेडियम यह मध्य प्रदेश के इंदौर शहर में है। नेक्स्ट है मोटेरा स्टेडियम, तो मोटेरा स्टेडियम जो है यह कहाँ है? तो गुजरात के अहमदाबाद शहर में है। नेक्स्ट है सवाई मानसिंह स्टेडियम, तो सवाई मानसिंह स्टेडियम जो है यह राजस्थान के जयपुर शहर में है। नेक्स्ट है जिन्ना स्टेडियम, तो जिन्ना स्टेडियम जो है यह पाकिस्तान के सियालकोट में है। नेक्स्ट है अरुण जेटली स्टेडियम, तो अरुण जेटली स्टेडियम जो है यह दिल्ली में है। नेक्स्ट है सिडनी क्रिकेट ग्राउंड जो है, सिडनी क्रिकेट ग्राउंड यह ऑस्ट्रेलिया के सिडनी शहर में पड़ता है। नेक्स्ट है देखिए राजीव गांधी क्रिकेट स्टेडियम जो है, राजीव गांधी क्रिकेट स्टेडियम यह तेलंगाना राज्य के हैदराबाद शहर में इसका ये स्टेडियम है। नेक्स्ट है विदर्भ सीए ग्राउंड, तो विदर्भ सीए ग्राउंड जो है यह महाराष्ट्र के नागपुर शहर में है। नेक्स्ट है एम ए चिदम्बरम स्टेडियम, तो एम ए चिदम्बरम स्टेडियम जो है तमिलनाडु के चेन्नई शहर में है।
नेक्स्ट है होलकर स्टेडियम, तो होलकर स्टेडियम बहुत बार एग्जाम पूछा गया है, यह मध्य प्रदेश के इंदौर शहर में है। नेक्स्ट है ईडन पार्क, तो ईडन पार्क जो है यह न्यूजीलैंड के ऑकलैंड में है। नेक्स्ट है मेलबोर्न क्रिकेट ग्राउंड जो है मेलबोर्न क्रिकेट ग्राउंड यह ऑस्ट्रेलिया के मेलबोर्न शहर में है। नेक्स्ट है गद्दाफी स्टेडियम, तो गद्दाफी स्टेडियम जो है पाकिस्तान के लाहौर शहर में है। नेक्स्ट है एम चिन्नास्वामी स्टेडियम जो है यह कर्नाटक के बेंगलुरु शहर में है। नेक्स्ट है माधोराव सिंधिया क्रिकेट ग्राउंड जो है यह गुजरात के राजकोट में पड़ता है। नेक्स्ट है माधोराव सिंधिया क्रिकेट ग्राउंड जो है यह गुजरात के राजकोट शहर में है। नेक्स्ट है जवाहरलाल नेहरू स्टेडियम, यह नई दिल्ली में स्थित है। नेक्स्ट है कीनन स्टेडियम, तो कीनन स्टेडियम जो है यह झारखंड के जमशेदपुर शहर में है। नेक्स्ट है बाराबती स्टेडियम, तो बाराबती स्टेडियम जो है उड़ीसा के कटक शहर में है। और यहाँ पे जो नोट्स दिया हुआ है इसको देख लीजिए, ये इंपॉर्टेंट नोट्स है। मोटेरा स्टेडियम जो है यह आधिकारिक नाम इसका जो है क्या है, सरदार पटेल स्टेडियम। यह दुनिया का सबसे बड़ा और सबसे अधिक दर्शकों की क्षमता वाला स्टेडियम है मोटेरा स्टेडियम। अब हम लोग जो है प्रमुख खेलों के शुभंकर को देखेंगे। तो फीफा वर्ल्ड कप 2018 का शुभंकर जो है क्या था, तो जावी कावा था। तो फीफा वर्ल्ड कप 2018 का शुभंकर क्या था, जावी कावा था। राष्ट्रमंडल खेल 2018 का जो शुभंकर था वो क्या था, बोरोबी था। नेक्स्ट है अठारहवां एशियाई खेल 2018 का जो शुभंकर है कौन कौन है, भिन्न भिन्न है, जो कि एक पक्षी होता है भिन्न भिन्न। अतुंग जो है एक हिरण होती है और काका जो है क्या है, एक गेंडा है। और ये जो राष्ट्रमंडल खेल 2018 का जो बोरोबी है यह ऑस्ट्रेलिया का एक जीव है। नेक्स्ट है देखिए उन्नीसवां एशियाई खेल 2020, तो इसके शुभंकर है तीन रोबोट, यानी कि द स्मार्ट ट्रिपल्स जो है इसके शुभंकर है। नेक्स्ट है खेलो इंडिया यूथ गेम्स 2020 के शुभंकर कौन है, जय और विजय है। नेक्स्ट है युवा ओलंपिक खेल 2020 के शुभंकर कौन है, तो योडली हैं इसके शुभंकर युवा ओलंपिक खेल 2020 के। नेक्स्ट है ग्रीष्मकालीन ओलंपिक 2020 के जो शुभंकर है ये कौन है, मिराई तोवा है। नेक्स्ट है राष्ट्रीय खेल 2020 के जो शुभंकर है कौन है, बुलबुल है, यानी कि रूबी गुला है। राष्ट्रमंडल खेल 2020 के जो शुभंकर है कौन है, बुलबुल, जिसको बोलते हैं रूबी गुला। नेक्स्ट है शीतकालीन ओलंपिक 2022 के शुभंकर जो है कौन है, विंग ड्वैन ड्वैन। नेक्स्ट है राष्ट्रमंडल खेल 2022 के शुभंकर जो है कौन होंगे, तो मिसार ईद होंगे। नेक्स्ट है राष्ट्रमंडल खेल 2022 के शुभंकर जो है कौन होंगे, मिसार उर्द जो है राष्ट्रमंडल खेल 2022 के शुभंकर होंगे। नेक्स्ट है एशियन पैरा खेल 2022 का जो शुभंकर होगा यह कौन होगा, तो फेई फेई होगा। तो ये थे कुछ प्रमुख खेलों के शुभंकर। अब हम लोग जो है सेपरेट सेपरेट खेलों को देखेंगे, तो कौन से खेल में कौन से विजेता रहे थे और कौन से उप विजेता रहे थे, इसको देखना है। तो क्रिकेट का पहला खेल देखेंगे। तो क्रिकेट में जो है रणजी ट्रॉफी हुआ था 19-20, तो रणजी ट्रॉफी 19-20 में जो है विजेता रहे थे सौराष्ट्र यानी कि गुजरात और उप विजेता रहे थे बंगाल। नेक्स्ट है महिला टी ट्वेंटी विश्व कप 2020 का जो विजेता था ये कौन था, ऑस्ट्रेलिया और उप विजेता था भारत अपना देश। नेक्स्ट है आईसीसी अंडर 19 क्रिकेट विश्व कप 2020 ये आयोजित है दक्षिण अफ्रीका में और इसके विजेता है बांग्लादेश और उपविजेता रहे कौन? अपना देश भारत। नेक्स्ट देखिए क्रिकेट में ही है डिप्लोमेट कप क्रिकेट चैंपियनशिप 2020, इसका आयोजन हुआ दुबई में और इसके विजेता रहे थे भारतीय वाणिज्यिक दूतावास और उप विजेता रहे थे पाकिस्तान वाणिज्यिक दूतावास। नेक्स्ट है वेणु मांकड़ ट्रॉफी 2019-20, तो वेणु मांकड़ ट्रॉफी जो है 2019-20 यह भी क्रिकेट का एक खेल है, इसमें विजेता रहे थे उत्तर प्रदेश की टीम और उप विजेता रहे थे मुंबई टीम। नेक्स्ट है वुमेन्स इमर्जिंग एशिया कप 2019 को देखेंगे तो वुमेन्स इमर्जिंग एशिया कप 2019 में विजेता टीम था अपना देश भारत और उप विजेता रहे थे श्रीलंका देश। नेक्स्ट है विजय हजारे ट्रॉफी 2019-20 में जो है विजेता रहे थे कर्नाटक राज्य और उप विजेता रहे थे तमिलनाडु राज्य। नेक्स्ट है देवधर ट्रॉफी 2019 में जो है विजेता रहे थे इंडिया बी और उप विजेता रहे थे इंडिया सी। नेक्स्ट है अंडर 19 एशिया कप जो है क्रिकेट का ही एक प्रारूप है और इसमें विजेता रहे थे भारत, सातवीं बार विजेता रहा था और उप विजेता रहा था कौन? बांग्लादेश। नेक्स्ट है देखिए बारहवां आईसीसी क्रिकेट वर्ल्ड कप 2019, तो बारहवां आईसीसी क्रिकेट वर्ल्ड कप 2019 में जो है विजेता देश था कौन? इंग्लैंड और उप विजेता था न्यूजीलैंड। नेक्स्ट है एशेज श्रृंखला 2019 देख रहे हैं तो एशेज श्रृंखला 2019 में ऑस्ट्रेलिया और इंग्लैंड के बीच जो है 48 वर्षों बाद यह श्रृंखला ड्रॉ रही, मतलब यह श्रृंखला जो है ड्रॉ हो गया था ऑस्ट्रेलिया और इंग्लैंड के बीच। 48 वर्षों के बाद यह श्रृंखला हुआ था और यह जो है मैच क्या हुआ, ड्रॉ हो गया, एशेज श्रृंखला 2019। तो ये थे कुछ क्रिकेट के खेल के प्रारूप और इसमें कौन विजेता रहे थे, कौन उप विजेता रहे थे, इसे देख लिया हम लोगों ने। नेक्स्ट हम लोग देखेंगे बैडमिंटन खेल। तो बैडमिंटन खेल में जो है इंडोनेशिया मास्टर 2020 जो है इसका आयोजन हुआ था इंडोनेशिया के जकार्ता में और पुरुष एकल का विजेता कौन थे? तो एंथनी सिनुसुका थे पुरुष एकल के विजेता और उप विजेता रहे थे पुरुष एकल में एंडर्स एंटोनसेन जो है ये उप विजेता रहे थे इंडोनेशिया मास्टर 2020 में। नेक्स्ट है मलेशिया मास्टर 2020। तो मलेशिया मास्टर 2020 में जो है यह आयोजन हुआ था मलेशिया के कुआलालंपुर शहर में और पुरुष एकल का विजेता कौन था? तो पुरुष एकल का विजेता था केंतो मोमोता और पुरुष एकल के उप विजेता रहे थे विक्टर एक्सलसन। नेक्स्ट है देखिए बी डब्ल्यू एफ यानी कि badminton world federation world tournament final 2019 में जो है यह आयोजन हुआ था चीन के ग्वांगचू में, चीन के वांगचू में हुआ था इसका आयोजन और इसमें जो है पुरुष एकल का विजेता जो है केंतो मोमोता ने जीत लिया था जो जापान से है और महिला एकल का विजेता रहे थे कौन? चीन के हैं ये चेन येसुफ है, चेन यूफेई जो है, चेन यूफेई ये चीन के महिला एकल का विजेता रहे थे। नेक्स्ट है स्कॉटिश ओपन 2019, यह भी जो है बैडमिंटन का एक प्रारूप है और यह जो है इसका आयोजन हुआ था स्कॉटलैंड के ग्लासगो में और इसमें जो है पुरुष एकल के विजेता रहे थे भारत के लक्ष्य सेन और उप विजेता रहे थे ब्राज़ील के गोर काल्हो, ब्राज़ील के थे ये गोर काल्हो, ये जो है उप विजेता रहे थे पुरुष एकल के। नेक्स्ट है योनेक्स फ्रेंच 2019 देखेंगे तो योनेक्स फ्रेंच ओपन 2019 में जो है पुरुष एकल का विजेता थे चीन के चेन लोंग और महिला एकल के विजेता थे कौन?
जोनाथन क्रिस्टी। जोनाथन क्रिस्टी जो है महिला एकल के विजेता थे योनेक्स फ्रेंच ओपन 2019 में। नेक्स्ट है देखिए योनेक्स डच ओपन 2019, यह भी जो है बैडमिंटन का एक प्रारूप है और इसका आयोजन हुआ था फ्रांस के पेरिस शहर में और इसमें जो है पुरुष एकल के विजेता थे कौन? भारत के लक्ष्य सेन और महिला एकल के विजेता रहे थे कौन? युसेक ओनोडेरा। युसुके ओनोडेरा जो है महिला एकल के विजेता रहे थे योनेक्स डच ओपन 2019 में। नेक्स्ट है देखिए विश्व बैडमिंटन चैंपियनशिप 2019, तो विश्व बैडमिंटन चैंपियनशिप 2019 का आयोजन हुआ था स्विट्जरलैंड के बासेल में और इसमें जो है पुरुष एकल का विजेता रहे थे जापान के केंतो मोमोता और महिला एकल का विजेता रहे थे कौन? पीवी सिंधु भारत के। नेक्स्ट है देखिए इंडोनेशिया ओपन 2019, यह भी जो है बैडमिंटन में खेला जाता है। तो इंडोनेशिया ओपन 2019 में जो है पुरुष एकल का विजेता रहे थे चो तेइन सेन, चो तेइन सेन जो है पुरुष एकल के विजेता रहे थे और महिला एकल के विजेता रहे थे कौन? अकाने यामागुची। अकाने यामागुची जो है महिला एकल के विजेता रहे थे इंडोनेशिया ओपन 2019 में। नेक्स्ट है सुदीरमन कप 2019, तो इसका आयोजन हुआ था चीन के नानकिंग में। चीन के नानकिंग शहर में जो है सुदीरमन कप 2019 का आयोजन हुआ था और इसमें जो है विजेता देश रहे थे चीन और उप विजेता देश रहे थे जापान। नेक्स्ट है एशिया चैंपियनशिप 2019 को देखेंगे तो एशिया चैंपियनशिप 2019 जो है यह भी बैडमिंटन का एक प्रारूप है। इसमें पुरुष एकल का विजेता रहे थे कौन? जापान के केंतो मोमोता और महिला एकल के विजेता रहे थे कौन? अकाने यामागुची। अकाने यामागुची जो है महिला एकल के विजेता थे एशियन चैंपियनशिप 2019 में। नेक्स्ट है देखिए थॉमस कप 2018, तो थॉमस कप 2018 में जो है विजेता रहे थे चीन देश और उप विजेता रहे थे जापान। नेक्स्ट है देखिए उबेर कप 2018, तो उबेर कप 2018 में विजेता देश रहे थे जापान और उप विजेता रहे थे थाईलैंड देश। अब जो है हम लोग फुटबॉल के प्रारूप को देख लेंगे तो चौंतीसवां ला लीगा चैंपियनशिप 2020 जो है इसका विजेता रहे थे रियल मैड्रिड और उप विजेता रहे थे बार्सिलोना। चौंतीसवां ला लीगा चैंपियनशिप 2020 में जो है रियल मैड्रिड जो है विजेता रहे थे और बार्सिलोना जो है ये उप विजेता रहे थे। नेक्स्ट है इंग्लिश प्रीमियर लीग 2019-20 में जो है विजेता रहे थे कौन? लिवरपूल और उप विजेता रहे थे मैनचेस्टर सिटी। नेक्स्ट है इंडियन सुपर लीग 2019-20 में जो है विजेता रहे थे कौन? तो विजेता रहे थे एटलेटिको डी कोलकाता और उप विजेता रहे थे चेन्नई एफसी। नेक्स्ट है फीफा अंडर 17 विश्व कप जो हुआ इसका आयोजन हुआ था ब्रासीलिया में और इसके विजेता रहे थे ब्राज़ील, ब्राज़ील देश इसका विजेता रहा था और उप विजेता रहा था मैक्सिको। नेक्स्ट है साफ अंडर महिला चैंपियनशिप, यह भी जो है फुटबॉल का प्रारूप है और इसका आयोजन हुआ था भूटान के थिम्पू में और इसमें जो है विजेता रहते अपना देश भारत और उप विजेता रहते बांग्लादेश। नेक्स्ट है अंडर 18 सैफ फुटबॉल चैंपियनशिप, तो अंडर 18 सैफ फुटबॉल चैंपियनशिप में जो है अपना देश भारत विजेता टीम रहा था और उप विजेता रहा था बांग्लादेश। नेक्स्ट है देखिए सुब्रतो कप 2019, तो सुब्रतो कप 2019 का आयोजन जो है मिजोरम में हुआ था और इसमें विजेता रहे थे मिजोरम। मिजोरम राज्य जो है विजेता रहा था और उप विजेता रहा था मणिपुर राज्य। नेक्स्ट है डुरंड कप 2019 को देखेंगे तो डुरंड कप 2019 में विजेता रहा था गोकुलम केरला एफसी और उप विजेता रहे थे कौन? मोहन बागान। नेक्स्ट है आठवां फीफा महिला विश्व कप 2019 में देखेंगे तो इसका आयोजन हुआ था फ्रांस में। आठवां फीफा महिला विश्व कप 2019 का आयोजन कहाँ हुआ? फ्रांस में हुआ और इसमें जो है विजेता रहे थे संयुक्त राज्य अमेरिका यूएसए और उप विजेता रहे थे नीदरलैंड। नेक्स्ट है U E F A Nations League 2019 तो इसमें विजेता रहे थे पुर्तगाल देश और उप विजेता रहे थे नीदरलैंड। नेक्स्ट है U E F A Champions League 2019 में जो है विजेता रहे थे लिवरपूल क्लब्स और उप विजेता रहे थे टोटेनहम क्लब। नेक्स्ट है संतोष ट्रॉफी 2019 तो संतोष ट्रॉफी 2019 का आयोजन हुआ था लुधियाना शहर में और इसके विजेता रहे थे सर्विसेज और उप विजेता रहे थे पंजाब राज्य। अब हम लोग जो है हॉकी के खेल को देख लेंगे। तो हॉकी में जो है कौन कौन सा खेल हुआ था? तो सुल्तान ऑफ जोहर कप 2019 इसका आयोजन हुआ था मलेशिया में और इसके विजेता रहे थे ग्रेट ब्रिटेन और उप विजेता रहे थे अपना देश भारत। नेक्स्ट है F I H hockey series 2019 देखेंगे तो F I H hockey series 2019 में विजेता रहते अपना देश भारत और उप विजेता रहते दक्षिण अफ्रीका। नेक्स्ट है देखिए सुल्तान अजलन शाह कप 2019 यह भी हॉकी में खेला जाता है और यह जो है कहाँ आयोजित हुआ था? मलेशिया के इपोह में इसका आयोजन हुआ था। मलेशिया के इपोह में इसका आयोजन हुआ था सुल्तान अजलन शाह कप 2019 का और इसमें विजेता रहे थे दक्षिण कोरिया देश और उप विजेता रहे थे अपना देश भारत। नेक्स्ट है आगा खां गोल्ड कप 2018 जो है इसमें विजेता रहे थे सेल यानी कि भारतीय इस्पात प्राधिकरण और उप विजेता रहे थे सेना एकादश दानापुर। नेक्स्ट देखिए पुरुष हॉकी विश्व कप 2018 में जो है विजेता रहे थे बेल्जियम देश और पुरुष हॉकी विश्व कप 2018 में जो है उप विजेता रहे थे नीदरलैंड। नेक्स्ट है देखिए एशियन चैंपियंस ट्रॉफी 2018 तो एशियन चैंपियंस ट्रॉफी 2018 में जो है विजेता रहा था भारत पाकिस्तान संयुक्त रूप से। नेक्स्ट है महिला हॉकी विश्व कप 2018 में जो है विजेता रहा था नीदरलैंड देश और उप विजेता रहे थे आयरलैंड। अब जो है हम लोग टेनिस को देखेंगे तो टेनिस खेल में जो है पहला है P H D bank notes open tennis tournament 2020 तो इसमें जो है उपविजेता टीम रहे थे सुमित नागर और उपविजेता रहे थे डेनियल मसूर। नेक्स्ट है एटीपी मैक्सिकन ओपन 2020 देखेंगे तो एटीपी मैक्सिकन 2020 में पुरुष एकल का विजेता रहा था कौन? राफेल नडाल जो स्पेन से है और महिला एकल का विजेता रहा था हीथर वाटसन। नेक्स्ट है देखिए इक्यासवां सीनियर राष्ट्रीय एवं इंटर स्टेट चैंपियनशिप 2020 तो इसमें जो है पुरुष एकल का विजेता थे हरमीत देसाई और महिला एकल का विजेता था कौन? सुतीर्था मुखर्जी। नेक्स्ट है एडिलेड इंटरनेशनल 2020 जो खेल हुआ था टेनिस का, इसमें पुरुष एकल के विजेता रहे थे कौन? तो पुरुष एकल के विजेता थे आंद्रे रुबलेव जो कि रूस से हैं। आंद्रे रुबलेव जो हैं रूस से हैं, ये पुरुष एकल के विजेता रहे थे एडिलेड इंटरनेशनल 2020 में। और महिला एकल के विजेता रहे थे कौन? एश्ले बार्टी। नेक्स्ट है एटीपी कप 2020 के खेल में जो है विजेता रहे थे कौन? सर्बिया देश और उपविजेता रहे थे स्पेन देश। नेक्स्ट है ऑकलैंड ओपन 2020 जो खेल हुआ था टेनिस का, इसमें पुरुष एकल के विजेता रहे थे उगो हम्बर्ट उगो हम्बर्ट जो है फ्रांस से थे और महिला एकल के विजेता रहे थे सेरेना विलियम्स। नेक्स्ट है देखिए कतर ओपन 2020 जो टेनिस का खेल हुआ था कतर ओपन 2020, इसमें पुरुष एकल के विजेता रहे थे आंद्रे रुबलेव। आंद्रे रुबलेव जो थे ये पुरुष एकल के विजेता रहे थे और क्वारंटाइन माउंटेड जो है ये उप विजेता रहे थे पुरुष एकल के। नेक्स्ट है डेविस कप 2019 जो है ये भी जो है टेनिस का खेल था, इसमें विजेता रहे थे राफेल नडाल स्पेन के और उप विजेता रहे थे डेनिस कप 2019 में डेनिस सापाओलोव जो है, डेनिस सापाओलोव ये कनाडा से हैं, ये उप विजेता रहे थे डेविस कप 2019 में। नेक्स्ट है देखिए इंडोनेशिया ओपन 2019, तो इंडोनेशिया ओपन 2019 जो है टेनिस का ही प्रारूप है, इसमें पुरुष एकल का विजेता रहे थे हरमीत देसाई, पुरुष एकल का विजेता रहे थे हरमीत देसाई और उप विजेता रहे थे कौन पुरुष एकल में हम वतन अमल राज एंथनी जो है उप विजेता रहे थे पुरुष एकल में। नेक्स्ट है रोजर्स कप 2019, तो रोजर्स कप 2019 जो है ये टेनिस का ही खेल है और इसमें विजेता रहे थे कौन? बियांका एंड्रयूज और उपविजेता रहे थे सेरेना विलियम्स। अब हम लोग जो है फार्मूला वन खेल को देखेंगे, जिसमें ये फार्मूला वन जो है कार रेसिंग का खेल होता है। इसमें जो है पहला खेल हुआ था ब्रिटिश ग्रैंड प्रिक्स 2020, तो ब्रिटिश ग्रैंड प्रिक्स 2020 में जो है विजेता रहे थे कौन? लुइस हैमिल्टन और उपविजेता रहे थे मैक्स वर्स्टापेन। मैक्स वर्स्टापेन जो है उपविजेता रहे थे ब्रिटिश ग्रैंड प्रिक्स 2020 में, विजेता रहे थे लुइस हैमिल्टन। नेक्स्ट है देखिए हैंगरियन ग्रैंड प्रिक्स 2020, तो हैंगरियन ग्रैंड प्रिक्स 2020 में जो है विजेता रहे थे कौन? लुइस हैमिल्टन और उपविजेता रहे थे मैक्स वर्स्टापेन जो है उपविजेता रहे थे। तो ब्रिटिश ग्रैंड प्रिक्स 2020 में और हैंगरियन 2020 में जो है हैंगरियन ग्रैंड प्रिक्स में दोनों में जो है लुइस हैमिल्टन जो है ये विजेता रहे थे और उपविजेता रहे थे मैक्स वर्स्टापेन इसमें भी और इसमें भी जो है मैक्स वर्स्टापेन उपविजेता रहे थे। नेक्स्ट है देखिए स्टायरिंग ग्रैंड प्रिक्स 2020 में जो है विजेता रहे थे कौन? लुइस हैमिल्टन और उपविजेता रहे थे वोल्टेरी बोटास। नेक्स्ट है देखिए ऑस्ट्रियन ग्रैंड प्रिक्स 2020 जो खेल हुआ था इसमें जो है विजेता रहे थे वोल्टेरी बोटास और उपविजेता रहे थे कौन? Charles Leclerc. नेक्स्ट है देखिए अबू धाबी ग्रैंड प्रिक्स 2019, यह भी फार्मूला वन का रेस होता है, इसमें जो है विजेता रहे थे कौन? लुइस हैमिल्टन और उपविजेता रहे थे कौन? Max Verstappen. Abu Dhabi grand prix 2019 में भी जो है मैक्स वर्स्टापेन जो है उपविजेता रहे थे। नेक्स्ट है देखिए ब्राजीलियन ग्रैंड प्रिक्स 2019, तो ब्राजीलियन ग्रैंड प्रिक्स 2019 में जो है विजेता रहे थे कौन? मैक्स वर्स्टापेन जो है नीदरलैंड से है और उपविजेता रहे थे कौन? तो उपविजेता रहे थे पियरे गैल्सी जो कि फ्रांस से है। नेक्स्ट देखिए विश्व चैंपियनशिप 2019 जो है ये भी एक फार्मूला वन रेस का गेम है और इसमें विजेता रहे थे कौन? लुइस हैमिल्टन और उपविजेता रहे थे वोल्टेरी बोटास। वाल्टेरी बोटास जो है उपविजेता रहे थे। नेक्स्ट है देखिए यूएस ग्रैंड प्रिक्स 2019 में जो है विजेता रहे थे कौन? वोल्टेरी बोटास और उपविजेता रहे थे कौन? Lewis Hamilton. अब हम लोग जो है बिलियर्ड्स स्नूकर खेल को देखेंगे तो पहला इसमें खेल हुआ था कौन? राष्ट्रीय सिक्स रेड स्नूकर चैंपियनशिप 2020, इसमें विजेता रहे थे कौन? पंकज आडवाणी। और उप विजेता रहे थे इस्प्रीत सिंह। इस्प्रीत सिंह जो है उप विजेता रहे थे। नेक्स्ट है देखिए सतासीवीं नेशनल स्नूकर चैंपियनशिप 2020 में जो है पुरुष वर्ग विजेता रहे थे कौन? आदित्य मेहता। और महिला वर्ग के विजेता रहे थे कौन? विद्या पिल्ले। विद्या पिल्ले जो है महिला वर्ग के विजेता रहे थे। नेक्स्ट है सीनियर नेशनल बिलियर्ड चैंपियनशिप 2020 में जो है विजेता रहे थे कौन? पंकज आडवाणी। और उप विजेता रहे थे कौन? सौरभ कोठारी। नेक्स्ट है आईबीएसएफ स्नूकर विश्व कप 2019 में जो है स्नूकर का खेल है ये, इसमें विजेता रहे थे पाकिस्तान देश और उप विजेता रहे थे अपना देश भारत। नेक्स्ट है पैंतीसवीं एशियाई स्नूकर चैंपियनशिप 2019 में जो है विजेता रहे थे कौन? पंकज आडवाणी। और उप विजेता रहे थे थानावत थिरोंग पाइबोन। थिरोंग पाइबोन जो है थानावत थिरोंग पाइबोन, ये उप विजेता रहे थे पैंतीसवीं एशियाई स्नूकर चैंपियनशिप 2019 में। अब हम लोग जो है गोल्फ खेल को देख लेंगे। तो गोल्फ खेल में जो है वुमेन्स इंडियन ओपन 2019 में जो है विजेता रहे थे कौन? क्रिस्टीन वोल्फ जो कि ऑस्ट्रिया से हैं। और उप विजेता रहे थे मारियाने स्पारनोट जो है उप विजेता रही थी। नेक्स्ट देखिए यूएस ओपन 2019, तो यूएस ओपन 2019 जो है ये गोल्फ का ही खेल है, इसमें विजेता रहे थे कौन? गैरी वुडलैंड। और उप विजेता रहे थे ब्रुक्स कोएप्का। ब्रुक्स कोएप्का जो है, ब्रुक्स कोएप्का ये उप विजेता रहे थे यूएस ओपन 2019 में। नेक्स्ट है पीजीए चैंपियनशिप 2019 जो है इसमें विजेता रहे थे ब्रुक्स कोएप्का और उप विजेता रहे थे डस्टिन जॉनसन। डस्टिन जॉनसन जो है उप विजेता रहे थे। नेक्स्ट देखिए मास्टर गोल्फ टूर्नामेंट 2019 में जो है विजेता रहे थे कौन? Tiger Woods. नेक्स्ट है राइडर कप 2018 में जो है विजेता रहा था कौन? यूरोप। और उप विजेता रहा था संयुक्त राज्य अमेरिका यूएसए। राइडर कप 2018 में विजेता रहा था कौन देश? यूरोप। और उप विजेता रहा था यूएसए अमेरिका। अब हम लोग जो है रग्बी के खेल को देख लेंगे। तो रग्बी के खेल में जो है पहला रग्बी वर्ल्ड कप 2019, तो रग्बी वर्ल्ड कप 2019 जो खेल हुआ था इसमें विजेता रहा था दक्षिण अफ्रीका और उप विजेता रहे थे कौन? इंग्लैंड देश। नेक्स्ट खेल को देखेंगे, स्क्वाश खेल को देखेंगे। तो स्क्वाश खेल में जो है पहला है बंगाल ओपन खिताब 2019। तो बंगाल ओपन खिताब 2019 में जो है पुरुष विजेता रहे थे कौन? पश्चिम बंगाल के अभय सिंह और उप विजेता रहे थे दिल्ली की तन्वी खन्ना। महिला विजेता रही थी कौन? तन्वी खन्ना दिल्ली की। नेक्स्ट है क्षेत्रीय राष्ट्रीय स्क्वैश चैंपियनशिप 2019 जो हुआ इसमें जो है पुरुष विजेता रहे थे कौन? तो पुरुष विजेता रहे थे महेश नंगवाकर और महिला विजेता रही थी जोशना चिनप्पा। नेक्स्ट है देखिए स्क्वैशियन ओपन 2019, तो स्क्वैशियन ओपन 2019 में जो है विजेता रहे थे कौन? भारत के महेश्वर नंगवांकर और स्पेन के थे बर्नार्ड जाम जो है उपविजेता रहे थे। बर्नार्ड जामे जो है स्पेन से है और ये उपविजेता रहे थे सेक्यूई ओपन 2019 में। नेक्स्ट है देखिए एशियन स्क्वैश चैंपियनशिप 2019 जो हुआ इसमें विजेता रहे थे कौन? जोशना चिनप्पा एवं सौरभ घोषाल, ये दोनों जो है विजेता रहे थे। ये दोनों जो है एशियन स्क्वैश चैंपियनशिप 2019 में विजेता रहे थे संयुक्त रूप से। अब हम लोग जो है कबड्डी के खेल को देख लेंगे। तो कबड्डी खेल में जो है पहला हुआ क्या? वर्ल्ड कबड्डी कप 2019। तो वर्ल्ड कबड्डी कप 2019 जो है यह हुआ था पंजाब के बटाला शहर में। और इसमें जो है विजेता रहा था कौन? अपना देश भारत। और उपविजेता रहा था कौन? कनाडा देश। नेक्स्ट हुआ सातवां प्रो कबड्डी लीग 2019। तो सातवां प्रो कबड्डी लीग 2019 में जो है विजेता रहा था बंगाल वॉरियर्स और उपविजेता रहा था दबंग दिल्ली। नेक्स्ट देखिए छियासठवां सीनियर राष्ट्रीय कबड्डी चैंपियनशिप 2019 जो हुआ, इसमें विजेता रहा था कौन? भारतीय रेलवे। और उपविजेता रहा था कौन? Services sports control board. Services sports control board जो है उपविजेता रहे थे छियासठवीं सीनियर राष्ट्रीय कबड्डी चैंपियनशिप 2019 में। और विजेता कौन था? भारतीय रेलवे था। अब जो है मुक्केबाजी खेल में जो है देख लेते हैं तो आइबा विश्व महिला मुक्केबाजी चैंपियनशिप 2019 में जो है इसका आयोजन हुआ था रूस में और पहला स्थान था रूस का और भारत का स्थान था कितना? नौवां था। नेक्स्ट है देखिए एथलेटिक खेल जो है, एथलेटिक खेल में जो है सत्रहवां आई ए ए एफ विश्व एथलेटिक चैंपियनशिप 2019 जो हुआ, इसका आयोजन हुआ था कतर के दोहा में और पहला स्थान था किसका? तो पहला स्थान था अमेरिका देश का और भारत का स्थान था कितना? तो अपना भारत का स्थान था अंठानवा। नेक्स्ट है तेईसवां twenty third Asian athletics championship 2019 जो हुआ, इसका आयोजन हुआ था दोहा के कतर में और पहला स्थान था बहरीन का और भारत का स्थान था कितना? चौथवा, यानी कि फोर्थ स्थान पर था अपना देश भारत। नेक्स्ट है देखिए निशानेबाजी। तो निशानेबाजी में जो है एशियाई शूटिंग चैंपियनशिप 2019 को देखेंगे तो इसका आयोजन हुआ था दोहा के कतर में, कतर के दोहा में हुआ था इसका आयोजन और इसमें जो है स्वर्ण पदक जीता था मनु भाकर ने 10 मीटर एयर पिस्टल प्रतिस्पर्धा में। नेक्स्ट देखिए विश्व तीरंदाजी चैंपियनशिप 2019 जो हुआ, इसका आयोजन हुआ था नीदरलैंड देश में और पहला स्थान पर कौन था? तो पहले स्थान पर था दक्षिण कोरिया और अपना देश भारत का स्थान था छठा, सिक्स्थ पोजीशन पर था भारत विश्व तीरंदाजी चैंपियनशिप 2019 में। पहला स्थान किसका था? दक्षिण कोरिया का था। नेक्स्ट है I S S F junior world cup 2019। तो I S S F junior world cup 2019 का आयोजन हुआ था जर्मनी के स्लूह में और पहला स्थान प्राप्त हुआ था भारत को ही और 10 स्वर्ण पदक सहित जो है इन्होंने 24 पदक कुल हासिल किए थे I S S F junior world cup 2019 में। नेक्स्ट है शतरंज का खेल जो है, शतरंज के खेल में पहला हुआ 2020 में शारजाह ऑनलाइन अंतर्राष्ट्रीय शतरंज चैंपियनशिप 2020, ये ऑनलाइन हुआ और इसमें जो है विजेता रहे थे कौन? साखरियार मोमेदिरो जो है, साखियार मोमेदिरो जो है विजेता रहे थे और उपविजेता रहे थे भारत के पी हरिकृष्णा। नेक्स्ट देखिए ऑनलाइन नेशन कप शतरंज 2020 जो आयोजित हुआ, इसमें विजेता रहे थे कौन? चीन देश और उपविजेता रहे थे अमेरिका। नेक्स्ट देखिए कैरियंस कप महिला शतरंज टूर्नामेंट 2020 जो आयोजित हुआ, इसमें विजेता रहे थे कौन? भारत के कोनेरू हम्पी और उपविजेता रहे थे जू वेनजून। जू वेनजून जो है उपविजेता रहे थे। अब हम लोग जो है स्पोर्ट्स के परिदृश्य को देखेंगे, यानी कि खेल परिदृश्य को देखेंगे, विविध का पार्ट है ये, यानी कि सब जो है मिक्सचर है यहाँ पर, सारे वन लाइनर्स जो है मिक्सचर के रूप में मिलेगा आपको यहाँ पर। तो पहला है देखिए हाल ही में इंग्लिश प्रीमियर लीग जो है 2019-20 का सीजन जो हुआ, इसमें गोल्डन बूट फुटबॉल अवार्ड से जो है लीसेस्टर सिटी के जो है ड्राइवर जेमी वार्डी को नवाजा गया है। नेक्स्ट है देखिए, खेलो इंडिया यूथ गेम जो 2021 की मेजबानी हरियाणा करेगा। कौन करेगा खेलो इंडिया यूथ गेम 2020 की मेजबानी? हरियाणा राज्य करेगा अपना। नेक्स्ट है देखिए, ज्ञानेंद्र निंगोमबाम जो है हॉकी इंडिया के नए अध्यक्ष बनाए गए हैं। नेक्स्ट है देखिए, जी आकाश जो है, जी आकाश भारत के छियासठवें नंबर के शतरंज ग्रैंड मास्टर बन गए हैं। नेक्स्ट है देखिए, भारतीय ऑलराउंडर जो है रविंद्र जडेजा, इसको डिजवन द्वारा भारत में इक्कीसवीं सदी का मोस्ट वैल्यूएबल प्लेयर चुना गया है। भारतीय ऑलराउंडर जो है रविंद्र जडेजा, इसको जो है विजडन के द्वारा, विजडन के द्वारा जो है भारत में इक्कीसवीं सदी का मोस्ट वैल्यूएबल प्लेयर चुना गया है। नेक्स्ट है देखिए, राहुल द्रविड़ जो है विजडन इंडिया पोल में सचिन तेंदुलकर को हरा करके भारत के ग्रेट टेस्ट बल्लेबाज बन गए हैं राहुल द्रविड़। नेक्स्ट देखिए, फीफा महिला विश्व कप 2023 की मेजबानी जो है ऑस्ट्रेलिया और न्यूजीलैंड द्वारा संयुक्त रूप से की जाएगी। फीफा महिला विश्व कप जो होगा 2023 में, इसकी मेजबानी ऑस्ट्रेलिया और न्यूजीलैंड जो है संयुक्त रूप से करेगी। नेक्स्ट है, फीफा की जारी ताज़ा रैंकिंग में भारत जो है 108वें स्थान पर है और पहला देश जो है किसका है, बेल्जियम का, और दूसरा देश कौन है, फ्रांस है। फीफा के जारी जो है ताज़ा रैंकिंग में भारत का स्थान कितना है, 108वां है और पहला स्थान किसका है, बेल्जियम का, और दूसरे स्थान पर कौन है, फ्रांस है। नेक्स्ट देखिए, छत्तीसवां राष्ट्रीय खेलों को जो है, छत्तीसवें राष्ट्रीय खेलों को कोविड नाइन्टीन के चलते अनिश्चित काल के लिए स्थगित कर दिया गया है। नेक्स्ट है, बैंडस्लिंगा फुटबॉल लीग जो है कोविड नाइन्टीन लॉकडाउन के बाद शुरू होने वाला दुनिया का पहला खेल इवेंट बना। नेक्स्ट है, पीवी सिंधु को बैडमिंटन वर्ल्ड फेडरेशन यानी कि बी डब्ल्यू एफ के I am badminton जागरूकता अभियान के एम्बेसडर में शामिल किया गया है। पीवी सिंधु को जो है बैडमिंटन वर्ल्ड फेडरेशन के I am badminton जागरूकता अभियान में एम्बेसडर के रूप में जो है इसे शामिल कर लिया गया है पीवी सिंधु को। नेक्स्ट देखिए, चीन में होने वाला हांगझोउ 2022 एशियन पैरा खेलों का शुभंकर जो है किसे चुना गया है, तो फेई फेई को चुना गया है। नेक्स्ट है, विजडन द्वारा इंग्लैंड के बेन स्टोक्स को विश्व विजडन की लीडिंग क्रिकेटर का खिताब दिया गया है। विजडन के द्वारा इंग्लैंड के जो बेन स्टोक्स खिलाड़ी हैं इसको विश्व विजडन की लीडिंग क्रिकेटर का खिताब दिया गया है बेन स्टोक्स को। नेक्स्ट है, विजडन के द्वारा ऑस्ट्रेलिया के एशले पेरी को विश्व विजडन की सर्वश्रेष्ठ महिला क्रिकेटर का खिताब दिया गया है एशले पेरी को। नेक्स्ट है देखिए, उन्नीसवें एशियाई खेल 2020 के लिए जो है शुभंकर के रूप में जो है the smart triples को चुना गया है। और ये तीन रोबोट जो है फेमस रोबोट जो है कौन कौन है, तो ये तीन फेमस रोबोट जो है क्वांगकोंग है पहला, दूसरा है लियानिलियस और तीसरे रोबोट कौन है, चेन चेन है। ये तीनों को चुना गया है, इसीलिए जो है इसका जो शुभंकर है इसका नाम रखा गया है द स्मार्ट ट्रिपल्स। नेक्स्ट देखिए, बहरीन को मिली चौथी एशियाई युवा पैरा गेम्स 21 की मेजबानी के लिए चुना गया है बहरीन को। नेक्स्ट है, भारत को मिली एएफसी महिला एशिया कप 2022 की मेजबानी के लिए चुना गया है। नेक्स्ट देखिए, भारत को मिली एशियाई मुक्केबाज चैंपियनशिप 2020 की मेजबानी करेगा। भारत जो है मिली एशियाई मुक्केबाज चैंपियनशिप 2020 की मेजबानी करेगा।
नेक्स्ट है देखिए शेफाली वर्मा जो एक भारतीय हैं और यह जो है विश्व कप फाइनल में खेलने वाली विश्व की सबसे युवा महिला खिलाड़ी बन गई है। नेक्स्ट है भुवनेश्वर में आयोजित खेलो इंडिया विश्वविद्यालय खेल में चेन्नई के पंजाब विश्वविद्यालय ने कुल छियालीस पदक जीतकर ट्रॉफी अपने नाम कर ली है। नेक्स्ट है एफआईएच की ताज़ा रैंकिंग में भारतीय पुरुष हॉकी टीम जो है चौथे स्थान पर है। नेक्स्ट है मनप्रीत सिंह जो है अंतर्राष्ट्रीय हॉकी महासंघ के लिए जो है एफआईएच के लिए जो है प्लेयर ऑफ द ईयर जीतने वाले पहले भारतीय बन गए हैं मनप्रीत सिंह। नेक्स्ट है पीवी सिंधु ने जो है BBC India sports women of the year का अवार्ड जीत लिया है। नेक्स्ट है भारत के ग्रैंड मास्टर जो है डी गुकेश ने चौंतीसवां कान ओपन शतरंज टूर्नामेंट जीता है। नेक्स्ट है वेस्ट इंडीज के कीरोन पोलार्ड जो है 500 टी ट्वेंटी खेलने वाले पहले खिलाड़ी बन गए हैं। वेस्ट इंडीज के हैं ये कीरोन पोलार्ड जो 500 टी ट्वेंटी खेलने वाले पहले खिलाड़ी बने हैं। नेक्स्ट है 2022 में होने वाले राष्ट्रमंडल तीरंदाजी संघ की मेजबानी जो है कौन करेगा? तो अपना देश भारत ही करेगा। नेक्स्ट है न्यूजीलैंड के जो है रॉस टेलर, ये एक क्रिकेटर हैं और ये सभी फॉर्मेटों में जो है 100 मैच खेलने वाले दुनिया के पहले क्रिकेटर बन गए हैं रॉस टेलर। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही, थैंक यू.